जय हिंद विद्यार्थियों, आज हम शुरुआत करने वाले हैं एक ऐसे चैप्टर की जो मैथ्स और reasoning दोनों में काउंट किया जाता है। चैप्टर का नाम है प्रॉब्लम बेस्ड ऑन एज, मतलब हमें उम्र से संबंधित क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो चलिए सीखते हैं हमें इनको सॉल्व कैसे करना है। तो सबसे पहले हमें कुछ बातें याद रखनी है। क्या? जब कभी भी आप एज की कैलकुलेशन करोगे, मतलब क्वेश्चन में जितने भी लोगों के नाम दिए होंगे जिनकी उम्र का हमें कैलकुलेशन करना है, उन सभी व्यक्तियों की उम्र सेम टाइम की होनी चाहिए। सेम टाइम मतलब या तो वर्तमान की हो, प्रेजेंट एज मिल जाए, एक साल बाद की मिल जाए, दो साल पहले की मिल जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सेम टाइम की एज होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है कि उम्र का जो रेशो बनेगा, जैसे मैंने यदि ये कहा कि राम और श्याम की जो वर्तमान उम्र है, प्रेजेंट एज है, राम और श्याम की जो वर्तमान उम्र है, राम है दस वर्ष का और श्याम है पंद्रह वर्ष का, ये कब की उम्र ले ली मैंने? प्रेजेंट ले ली, ये आज की उम्र है। ठीक है, अब यदि आज उम्र दस और पंद्रह है तो बताओ रेशो क्या बनेगा? रेशो बन जाएगा टू रेशो थ्री, यही बनेगा टू रेशो थ्री। अब मैं नेक्स्ट ईयर की यदि बात करूं कि अगले साल पर यदि हम जाएं तो राम नेक्स्ट ईयर कहां पहुंच जाएगा? ग्यारह साल का हो जाएगा और श्याम हो जाएगा सोलह का होगा। एक एक वर्ष उम्र बढ़ जाएगी। उम्र जब बढ़ेगी तो देखो अब रेशो बदल जाएगा। रेशो क्या हो गया अब? इलेवन सिक्सटीन, क्योंकि कैंसिल ही नहीं होगा। होगा क्या? नहीं। तो कभी भी रेशो को देखकर हम ये नहीं बता सकते कि उम्र कितनी होगी, ठीक है ना? क्यों? क्योंकि जब तक क्वेश्चन खुद ओरिजिनल एज नहीं बताएगा, उम्र नहीं बताएगा, हम अपने मन से नहीं बता सकते। और रेशो क्या होता है? हर साल बदलता जाएगा। जैसे ही समय बढ़ेगा या घटेगा तो जो रेशो होगा वो हर साल क्या होगा? बदलता जाएगा। लेकिन यदि मैं दोनों को जोड़ दूं, यदि आपसे कह दूं कि राम और श्याम की वर्तमान उम्र का योग बताओ, सम बताओ, तो ये कितना हो जाएगा? दस और पंद्रह पच्चीस, और इन दोनों का सम कितना हो जाएगा? देखो सत्ताईस सत्ताईस। हम आगे तो बढ़े केवल एक वर्ष, लेकिन देखो टोटल में तो दो बढ़ गया। वहां पच्चीस था, यहां सत्ताईस हुआ। ऐसा क्यों? क्योंकि दो लोगों की उम्र बढ़ी ना, हमने टोटल को आगे बढ़ाया और टोटल आगे जाएगा तो क्या होगा? दो लोगों की उम्र थी टोटल पच्चीस, पच्चीस क्या था? <coughs> दो लोगों की टोटल एज थी। और नेक्स्ट ईयर पर जब हम गए तो टोटल हो गया सत्ताईस, सत्ताईस बना, दो बढ़ गया टोटल पर। क्यों? क्योंकि दोनों की उम्र एक एक साल बढ़ गई ना, तो टोटल पर कितना अंतर आएगा? दो का। यदि मैं आपसे कह दूं कि राम और श्याम की वर्तमान कुल उम्र 25 वर्ष है, टोटल एज क्या है प्रेजेंट? 25। मैं आपसे पूछ लूं दो वर्ष बाद का टोटल बताओ, तो एक व्यक्ति की उम्र दो वर्ष बढ़ेगी, तो दो व्यक्तियों की उम्र कितनी बढ़ जाएगी? चार। तो टोटल पे कितना अंतर आएगा? चार का। तो दो वर्ष बाद जो टोटल हो जाएगा वो 29 होगा होगा। यदि मैं आपसे कह दूं कि वर्तमान टोटल उम्र जो है, टोटल एज जो है वो 25 है, दो लोगों की वर्तमान उम्र जो है उसका टोटल करें तो 25 आता है, तो बताओ पांच वर्ष बाद टोटल क्या होगा? तो एक व्यक्ति की उम्र पांच बढ़ेगी तो दो की उम्र कितनी हो जाएगी? दस बढ़ जाएगी, तो 25 पे 10 बढ़ जाएगा, कहां पहुंच जाएंगे हम? 35, 35 पर पहुंच जाएंगे। ये ठीक था। अच्छा ये बताओ, यहां से हमने देखा कि रेशो हर साल बदल जाता है, टोटल भी तो बदल जाता है। देखो 25, 27 बदलता है। अच्छा इन दोनों की उम्र का अंतर कितना था? पांच वर्ष का अंतर था, और यहां पर भी अंतर कितना है? पांच वर्ष का, मतलब अंतर चेंज नहीं होता। अंतर चेंज होता है क्या? नहीं होता। यदि दो लोगों की उम्र का अंतर आज पांच वर्ष है तो वो दस साल बाद भी पांच वर्ष ही रहेगा। मतलब आपका छोटा भाई आपसे दो वर्ष छोटा है तो वो जीवन पर्यंत क्या होगा? दो वर्ष ही छोटा रहेगा। ऐसा नहीं कि पता चला पहले तो दो वर्ष छोटा था, आजकल तीन वर्ष बड़ा है, ऐसा होता है क्या? नहीं। तो उम्र का अंतर हमेशा सेम होगा, लेकिन टोटल हर साल चेंज हो जाएगा और रेशो भी हर साल चेंज हो जाएगा। ठीक है ना? की जाए शुरुआत, बना पाएंगे हम, सिंपल सिंपल सी चीजें हैं, केवल एज की कैलकुलेशन हमें लगानी है। देखो एक पहला क्वेश्चन मैं बिल्कुल बेसिक से बनाऊंगा, फिर हम शॉर्ट ट्रिक से बनाएंगे, ठीक है ना। आपसे कहा है कि x और y की वर्तमान उम्र कितनी है? फाइव रेशो सिक्स। किस किस की उम्र का रेशो दिया है? X और y की। यदि हमें दो लोगों का रेशो दिया है तो हम दोनों की एज मान सकते हैं, मानी जा सकती है। इसको मैं क्या मान लूं? फाइव एक्स और सिक्स एक्स, लेकिन मैंने यदि x माना तो इसका नाम भी तो x है, हम कंफ्यूज हो जाएंगे, दिक्कत हो जाएगी। तो हम x ना लिखकर, एक्स वाई ना लिखकर कुछ और लिख ले, ठीक है ना। तो x की उम्र क्या मान ले हम? अच्छा ये जो मान रहे हैं हम एज, ये कब की मान रहे हैं? वर्तमान, ठीक है ना। तो मैं पहले ऐसा लिख देता हूं तो बार बार वर्तमान ना लिखना पड़ेगा, ठीक है ना।
X की एज क्या मान लें? अब 5x नहीं लिख रहा मैं, क्यों? क्योंकि x इसका नाम भी है तो फिर दिक्कत होगी। तो क्या लिख दूं बताओ? 5a लिख दूं, चलेगा? कुछ भी लिख लो, p लिख लो, a लिख लो, क्या फर्क पड़ता है। तो y की एज क्या हो जाएगी? Y की एज बन जाएगी 6a। यहां तक ठीक है। अब कह रहा है सात साल के बाद यदि कोई व्यक्ति आज 20 साल का है तो बताओ सात साल बाद उसकी उम्र क्या होगी? 27 वर्ष का हो जाएगा। यदि कोई आज जो है 20 वर्ष का है तो सात वर्ष के बाद 27 का हो जाएगा। तो आज x की उम्र क्या है? 5a और y की उम्र क्या है? 6a। अब सात सालों के बाद इनकी उम्र में अंतर आएगा, आएगा ना? कितना कितना बढ़ जाएगी, कितना बढ़ जाएगी? प्लस सेवन कर दें, क्योंकि यदि किसी की उम्र 20 थी तो आपने कहा 27 हो जाएगी। क्या हो रहा है? 20 प्लस सेवन, यही कर रहे हैं, तो यहां पर भी वही करना है। सात साल बाद, सात साल बाद क्या स्थिति बननी है? ए, आपके x की एज क्या हो जाएगी? X की जो एज है वो कहां पहुंच जाएगी? आज की उम्र से सात ज्यादा। आज उम्र क्या है? 5a और इसमें हो जाएगा प्लस सेवन, ये हो जाएगी उम्र। और y की उम्र क्या हो जाएगी? Y की जो एज है वो बन जाएगी 6a और प्लस सेवन वर्ष। ये ठीक था, ये हो गई सात साल बाद की उम्र। अब क्या बोला है? अब कह रहा है आपसे कि सात साल बाद जो उम्र है उसका यदि हम रेशो बनाएं तो क्या बनेगा? सिक्स रेशो सेवन। तो सात साल बाद की उम्र तो हमें मिल गई, इसका रेशो बनाए। रेशो मतलब या तो आप रेशो में लिख लो या अपॉन में लिख लो, एक ही बात होती है दोनों। तो यहां से हमने क्या लिया, five A plus seven upon कितना आ जाएगा, सिक्स ए प्लस सेवन, ये हो गया रेशो। इसकी वैल्यू क्या बन जाएगी, क्या दिया है हमें, सिक्स अपॉन सेवन, ये ठीक था। अब क्या कर सकते हैं हम, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें तो ए की वैल्यू आ जाएगी seven into five thirty five A plus seven into seven forty nine equals to six into six thirty six A और plus six into seven forty two. ये ठीक था। ए वाले नंबर एक तरफ और बिना ए वाले एक तरफ, तो 49 को यहीं रहने दो, 42 को यहां ले आओ तो ये माइनस हो जाएगा, और 36a और 35a यहां प्लस का है उस तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा। ये ठीक था।
ये कितना बच रहा है हमारे पास? सेवन। और ये कितना बच रहा है? ए। ए की वैल्यू आ गई, कितनी आ गई? सेवन। यही बन रहा है, ए की वैल्यू सेवन आ गई। क्या पूछा है हमसे? हमसे पूछा है बताओ एक्स की जो प्रेजेंट एज है वो कितनी होगी। तो बताओ एक्स की प्रेजेंट एज क्या मानी थी हमने? एक्स की वर्तमान उम्र क्या थी? फाइव ए, यही माना था। तो एक्स की प्रेजेंट एज आ जाएगी, एक्स की प्रेजेंट एज क्या दिया है? फाइव ए, और ए की वैल्यू कितनी आई है? सेवन। तो फाइव इंटू सेवन कितने वर्ष का हो गया ये? थर्टी फाइव। यही आएगा आंसर। ये कुछ कहानी समझ में आई। क्या किया हमने? वर्तमान उम्र हमें दी गई थी, उसको हमें सात वर्ष आगे ले जाना था, तो कैसे जाएगा? प्लस सेवन, लेकिन एक की उम्र में नहीं, दोनों की उम्र में। क्यों? क्योंकि जब भी आप कैलकुलेशन करोगे तो हमें जितने भी लोग उस कैलकुलेशन में हैं उन सब की उम्र सेम टाइम की चाहिए। तो सबको सेम टाइम पर लाए, फिर कैलकुलेट करना है। ठीक है, बढ़ जाएं आगे। अब देखते हैं इसकी शॉर्ट ट्रिक, ये कैसे कम में हो सकता है। इसको हटा दें, ये तो बेसिक था। करें शुरू। अब ध्यान देना, बहुत इजी है, बस आपको जो लिखने का पैटर्न है वो सीखना है कि कैसे ये जल्दी हो पाएगा। क्या करना है आपको, सबसे पहले नाम लिख लो, दो लोगों के नाम कौन-कौन है, एक्स और वाई। ऐसे लिखना है आपको, एक के नीचे एक। लिख लिया नाम। अब क्या करना है आपको, समय लिखना है। एक समय कब का है, आज का। थोड़ा सा शिफ्ट करते हैं, ठीक था। एक समय कब का दिया है, आज का, मतलब वर्तमान, एक वर्तमान का समय है, और दूसरा समय कब का है, कितने समय के बाद, सात साल बाद, यही दिया है। ये दो समय हमने लिख दिए, ठीक है ना। अब एक वर्तमान का रेशो दिया है कितना, फाइव और सिक्स, एक्स के सामने एक्स की वैल्यू, वाई के सामने वाई की वैल्यू, ठीक था। फिर सात साल बाद रेशो क्या हो जाएगा, सिक्स रेशो सेवन, ठीक था। यहां तक सब ठीक है। क्वेश्चन ही लिखा है मैंने, अभी कुछ भी नहीं किया है, ठीक है ना। अब करना क्या है वो सुनो। सबसे पहले आप ये देखो कि समय में कितना अंतर आ रहा है, कितना अंतर है समय में, सात वर्ष का। क्यों, एक आज की बात है और एक सात साल बाद की बात है, तो समय में अंतर आ गया कितना, सात साल का। सात साल का अंतर आएगा, सात का अंतर आ गया। अब यहां पर सेकंड स्टेप जो होगा हमारा वो ये होगा कि आपको जो दो रेशो दिए हैं इन रेशो में आपको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का डिफरेंस चेक करना है, यहां पर और यहां पर कितना आ रहा है, यहां भी एक है और यहां भी एक है, ये दोनों का डिफरेंस सेम होना चाहिए। ये नहीं कह रहा मैं एक होना चाहिए, क्या कह रहा हूं मैं, सेम होना चाहिए। एक हो जाए, दो हो जाए, दस हो जाए, सौ हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस सेम हो जाए, ठीक है ना, डिफरेंस सेम है। आगे बढ़ो, अब आगे कैसे बढ़ना है कि x की जो उम्र कितनी हुआ करती थी, पांच हुआ करती थी, पांच रेशो, वो कितना हो गई है, छह रेशो हो गई। फाइव रेशो से कहां पहुंच गई, सिक्स रेशो पर पहुंच गई। कितना बढ़ गई, एक रेशो बढ़ गई, उम्र बढ़ गई है एक रेशो, एक रेशो उम्र बढ़ गई। कितने समय में बढ़ गई एक, एक रेशो उम्र, सात साल में बढ़ गई। तो एक रेशो बनता है कितने साल में, सात साल में बनता है। एक रेशो कितने साल में बनता है, सात में, मतलब एक रेशो की वैल्यू क्या बन रही है, सात। अब हमसे पूछा क्या है, x की वर्तमान उम्र बता दो। तो x की वर्तमान ये रही और x ये रहा, कितनी है, पांच रेशो। तो एक रेशो की वैल्यू सात, तो पांच रेशो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पैंतीस। x की वर्तमान उम्र क्या बन जाएगी, सात, पांच रेशो प्रेजेंट एज कितनी है, फाइव रेशो के बराबर, और एक रेशो की वैल्यू क्या आई है, सेवन। तो फाइव इंटू सेवन कितना आ जाएगा, थर्टी फाइव। अच्छा, आपसे ये पूछ लेता कि आप y की वर्तमान उम्र बताओ, तो क्या करते, सेवन का मल्टीप्लाई सिक्स में कितने वर्ष का हो गया, हाँ फोर्टी टू। यदि आपसे ये पूछ लेता कि आप बताओ x की सात साल बाद उम्र क्या होगी, तो सात साल बाद के रेशो में मल्टीप्लाई कर दो, सात इंटू छह बयालीस साल का x हो जाएगा और सात इंटू सात फोर्टी नाइन का y हो जाएगा। ठीक था ना, जो पूछेगा उस रेशो में मल्टीप्लाई कर दो, या फिर वर्तमान निकाल लिया, अब सात साल बाद पूछा है तो इसमें सात जोड़ दो पैंतीस में, तो आ जाएगा। ठीक है ना, चलो बढ़े आगे, ये बना पाएंगे, ये बहुत जल्दी आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है ना, वो वाली प्रोसेस बेसिक थोड़ी सी लेंदी है। देखो इसको बनाते हैं। <coughs> एक छोटा सा कंसेप्ट और मैं आपको बता दूं, फिर इसको हम शुरू करते हैं। मैंने आपसे कहा राम की उम्र दो वर्ष पहले, दो साल पहले राम बीस साल का था। राम की उम्र दो वर्ष पहले बीस साल थी और दो वर्ष बाद कितनी हो जाएगी?
देखो, मैंने जब बोला दो वर्ष पहले तो मुझे एक बेस चाहिए, है ना, जहां से मैं बोल रहा हूं दो वर्ष पहले, कहां से बोल रहा हूं? वर्तमान से। हम बात करेंगे तो ऐसे ही करेंगे ना, दो साल पहले ऐसा हुआ तो कब से दो साल? आज से। तो आज से दो साल पहले राम बीस साल का था, अब कह रहा है दो साल बाद, तो कब से दो साल बाद? आज से दो साल बाद, आज से दो साल बाद, तो अंतर कितना बन गया? चार का। वो वर्तमान से दो पहले था और दूसरा वर्तमान से दो आगे है, तो दो और ये दो कितना हो गया? चार। कितनी उम्र हो जाएगी? चौबीस हो जाएगी। यदि मैं आपसे ये कह देता पांच साल पहले राम पच्चीस साल का था, तो पांच साल बाद कितने साल का हो जाएगा? दस जुड़ जाएगा, ठीक है ना। पांच साल पहले का दिया है और पांच साल बाद का पूछा है, तो वर्तमान से पांच पहले और वर्तमान से पांच बाद, तो गैप क्या बनेगा? दस का बनेगा। ठीक था, कुछ बन पाएगा? चलो करें शुरू। देखो ऐसा ही कुछ कंसेप्ट लगा है इसमें। कह रहा है छह वर्ष पहले कुणाल और सागर दो लोग हैं, तो पहले नाम लिख लें, कुणाल और दूसरा कौन है? सागर। एक उम्र कब की दी है? छह वर्ष पहले, और दूसरी कब की दी है? चार वर्ष बाद। यही था, ये दोनों समय हमने लिख लिए। रेशो दिए हैं दोनों के। छह वर्ष पहले क्या था? सिक्स रेशो फाइव था, और चार वर्ष बाद कितना है? इलेवन रेशो टेन है। ये ठीक है। अब हमें करना क्या है? सबसे पहले समय का अंतर। इन दोनों समय में क्या अंतर है? ये समय है छह वर्ष पहले, कब से? प्रेजेंट से, और ये चार वर्ष बाद कब से? प्रेजेंट से। तो कितना डिफरेंस बना? दस साल का। दस का बनेगा। आज से छह वर्ष पहले और आज से चार वर्ष बाद क्या डिफरेंस बन रहा है? दस साल का बनेगा। दस का डिफरेंस बन रहा है। अब यहां पर क्या करते हैं? अंतर चेक करते हैं, एक का, यहां भी एक का, सब ठीक चल रहा है, बराबर है डिफरेंस। अब आपको करना क्या है, आप चाहो तो कुणाल की उम्र से सॉल्व कर लो, आप चाहो तो सागर की उम्र से चेक कर लो, आना सेम है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कुणाल की उम्र जो है छह रेशो से कहां पहुंच गई? ग्यारह पर। कितना बढ़ गई? पांच। आप नीचे चेक करो यही आएगा। इसकी उम्र पांच से कहां पहुंच गई? दस। कितना बढ़ गई? पांच। कितना बढ़ी उम्र? पांच रेशो। पांच रेशो बढ़ी। कितने साल में बढ़ी ये पांच रेशो? दस साल में। यही था, पांच रेशो बढ़ी दस साल में, तो एक रेशो की वैल्यू क्या मिल गई? एक रेशो की वैल्यू पाँच टॉफी दस रुपए की तो एक टॉफी दो रुपए की, यही बनेगा। पाँच रेशो की वैल्यू दस तो एक रेशो की वैल्यू क्या बनेगी? डिवाइड होगा, इसको डिवाइड कर दो दस को, किससे? पाँच से। क्या आ जाएगा? दो आएगा, दो। ये दो आ गया, एक रेशो की वैल्यू दो आ गई। ठीक था? क्या पूछा है हमसे? हमसे पूछा है दोनों की वर्तमान उम्र, सागर की वर्तमान उम्र बतानी है। देखो हमारे पास दोनों ही रेशो में कोई भी रेशो वर्तमान का नहीं है, नहीं था ना। यदि हमने पहला वाला रेशो यूज किया तो उम्र आएगी छह साल पहले की। यदि मैं आपको ये बता दूँ कि राम छह साल पहले दस साल का था तो क्या आप वर्तमान नहीं बना पाओगे? बन जाएगा। कैसे? प्लस कर लेंगे सिक्स, यही होगा। यदि मैं आपसे कह दूँ कि राम चार साल बाद चौबीस का हो जाएगा तो भी वर्तमान बना लोगे आप। कैसे? चार माइनस करके हो जाएगा। तो हम दोनों में से कोई भी रेशो यूज कर लें, फिर उसमें प्लस माइनस कर लेंगे। किसकी उम्र चाहिए? सागर की। वर्तमान तो निकाल नहीं सकते डायरेक्ट, तो कौन सा वाला निकाल लें? छह साल पहले। तो छह साल पहले सागर, छह साल पहले सागर की एज कितनी थी? सागर की एज क्या थी? सिक्स रेशो ना, छह रेशो के बराबर, और एक रेशो की वैल्यू क्या आई है? दो। तो कितने साल का था? बारह साल का था। कब? छह साल पहले। हमसे कब का पूछा है? वर्तमान का। तो क्या करें, प्रेजेंट के लिए क्या करना पड़ेगा? प्लस करना पड़ेगा। कितना? छह साल। यही होगा सागर की प्रेजेंट एज। इसमें छह जोड़ लो, बारह और छह, क्या हो जाएगा? अठारह वर्ष का हो जाएगा। ये ठीक था। दूसरे रेशो में गुणा करते तो, तो एक रेशो की वैल्यू दो, तो ग्यारह की रेशो, सॉरी ग्यारह की वैल्यू कुणाल है ग्यारह, तो हमसे क्या पूछा है? सागर, सॉरी दस है, है ना। यदि एक रेशो की वैल्यू दो तो दस की वैल्यू बीस, बीस साल का हो जाता कब? चार साल बाद। चार साल बाद बीस का होता तो आज कितने का? सोलह साल का। ये क्या गड़बड़ है?
सोलह साल का होगा।
किसका पूछा था हमसे? सागर पूछा था। अच्छा, हमने छह रेशो मतलब कुणाल का निकाल दिया। ये छह रेशो किसकी उम्र है? ये कुणाल की है ना। देखो हमने कुणाल बना दिया सागर की जगह, ये कुणाल है, ठीक है ना। पूछा उसने सागर है, ये हमने कुणाल का रेशो ले लिया, ये गड़बड़ हो गई है ना। ये कुणाल की उम्र है। पूछी क्या थी हमसे? सागर की। छह रेशो तो कुणाल का है ना। हमसे क्या पूछा है? सागर। सागर की उम्र क्या है? पाँच रेशो। तो सागर की उम्र बना लूँ। छह साल पहले सागर, छह साल पहले सागर किसके बराबर था? पाँच रेशो के, और एक रेशो की वैल्यू दो है। कितना हो जाएगा? दस साल। कब था? छह साल पहले। तो वर्तमान क्या बन जाएगा?
वर्तमान बन जाएगा टेन प्लस सिक्स, कितना हो जाएगा? सिक्सटी। ये ठीक था। यदि यहाँ से बनाते तो तो चार साल बाद दस रेशो हो जाता, तो चार साल बाद बीस साल का, तो आज कितने साल का? सोलह साल का। वहाँ से बना लो, ठीक है ना। बस रेशो का ध्यान रखना, जिसके बारे में पूछा है उसके रेशो में मल्टीप्लाई, और रेशो जिस समय का होगा उम्र भी उसी समय की आएगी, फिर उसको प्लस माइनस करके आप जितना शिफ्ट करने का बोले वो हम कर पाएँगे, ठीक है ना। चले बढ़े आगे। अब यदि हमसे दस साल पहले की भी उम्र पूछ लेता तो हम बना पाते, क्योंकि हमें वर्तमान पता है। अब दस साल पहले पूछेगा तो माइनस टेन, आगे पूछेगा तो प्लस, जो भी बोलेगा, ठीक है ना। चलो बढ़ जाएँ आगे, यहाँ तक ठीक है, कर पाओगे? इसको बनाएँ। कह रहा है एक आदमी और उसकी पत्नी की उम्र का जो अनुपात है, कब का? समय नहीं दिया, समय नहीं दिया तो कब का मानेंगे? वर्तमान का, ठीक है ना। दोनों की उम्र का अनुपात दिया है, कितना दिया है? फोर रेशो थ्री। चार साल बाद ये रेशो क्या हो जाएगा? नाइन रेशो सेवन। आगे बोल रहा है शादी के समय ये रेशो फाइव रेशो थ्री था, तो बताओ कितने साल पहले इनकी शादी हुई। अब इसमें तो कुछ भी डेटा नहीं दिया, संख्याएँ तो है ही नहीं, टोटल रेशो ही रेशो, रेशो ही रेशो चल रहा है। तो देखो बनाते हैं, अभी तक जो हम करते आए हैं वो दो रेशो सॉल्व करते आए हैं अलग अलग समय के, तो दो दिए तो हैं, इनको तो सुलझाएँ, फिर देखेंगे शादी वादी का मामला क्या है। क्या कह रहा है? हस्बैंड वाइफ की उम्र दी है, हस्बैंड और वाइफ, क्या रेशो दिया है? फोर थ्री, ये कब का है? ये वर्तमान है। फिर नेक्स्ट क्या दिया है आपको? नाइन रेशो सेवन, ये कब का है? चार साल बाद का, ठीक है ना। ये वही बन गया, एक रेशो अभी देखते हैं, उसको करते हैं एडजस्ट। यहाँ पर सबसे पहले क्या करना था हमें? डिफरेंस कितने वर्ष का आ रहा है? चार का। सेकंड क्या था हमारा? सेकंड स्टेप डिफरेंस चेक करना है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का एक, और यहाँ कितना? दो। मतलब रेशो बैलेंस नहीं है। रेशो बैलेंस यदि नहीं है तो हम डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर सकते। अब क्या करना पड़ेगा? पहले हमें रेशो को बैलेंस करना पड़ेगा। अब देखो बैलेंस कैसे होगा, बहुत इजी है, कुछ नहीं होगा, केवल एक स्टेप और बढ़नी है। देखो कैसे होगा, देखें आपको क्या करना है, इन दोनों के डिफरेंस का मल्टीप्लाई उस तरफ दोनों में, ठीक है, और इस डिफरेंस का मल्टीप्लाई इस तरफ दोनों में करना है, रेशो बैलेंस हो जाएगा।
ठीक है ना? क्या करना है, यहाँ के डिफरेंस का गुणा वहाँ दोनों में और वहाँ के डिफरेंस का गुणा यहाँ दोनों में, तो क्या होगा, बैलेंस हो जाएगा रेशो। देखो दो का गुणा चार में कितना हो जाएगा, आठ, और दो का गुणा तीन में कितना हो जाएगा, छह, एक का गुणा नौ में नौ और एक का गुणा सात में सात। देखो अब डिफरेंस अपने आप बराबर हो गया होगा, हो गया, इन दोनों में भी दो का, इनमें भी दो का, और ये कटेगा तो वापस चार तीन बन जाएगा, बन जाएगा, रेशो बैलेंस हो गया, ये हस्बैंड और ये वाइफ। अब ध्यान रखना ये वाला रेशो अनबैलेंस था, अनबैलेंस था ना, तो इससे क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है। अब किससे होगा क्वेश्चन सॉल्व, नए रेशो से, ठीक था, केवल एक स्टेप बढ़ाई है, रेशो बैलेंस किया है। अब वही जो हम करते आए हैं, क्या करना है हमें, <clears throat> हस्बैंड की उम्र आठ रेशो से कहां पहुँच गई, नौ रेशो पर, कितना बढ़ गई, एक रेशो, कितने साल में, एक रेशो बढ़ गई, क्या अंतर था, चार का, चार साल में, एक रेशो चार साल में। तो बताओ क्या करें, क्या पूछा है हमसे, शादी के समय उम्र पूछी, वो तो हम नहीं निकाल सकते अभी, वर्तमान तो निकाल सकते हैं। तो दोनों की वर्तमान उम्र बताओ, दोनों की वर्तमान उम्र बन सकती है प्रेजेंट एज। हस्बैंड कितने साल का हो जाएगा, देखो हस्बैंड हो जाएगा चार इंटू आठ, इस रेशो में गुणा नहीं करना, ठीक है ना, ये तो खत्म हो गया क्योंकि अनबैलेंस था, उससे कुछ भी नहीं होगा, अब नए रेशो से होगा। तो फोर इंटू एट कितने साल का, थर्टी टू का, ठीक है ना। हस्बैंड की उम्र क्या हो गई, एट रेशो के बराबर। तो क्या करें, एट इंटू एक रेशो की वैल्यू कितनी आई है, चार, कितना बन जाएगा, बत्तीस, ये हो गए बत्तीस साल। और वाइफ की उम्र क्या हो गई, वाइफ कितने रेशो के बराबर, सिक्स, वाइफ है सिक्स रेशो के बराबर, और एक रेशो की वैल्यू क्या आई है, चार, तो छह इंटू चार ये कितने साल की, चौबीस। ये ठीक था, ये दोनों की वर्तमान उम्र आ गई। ये नहीं पूछा हमसे, हमसे क्या पूछा है, शादी कब हुई थी ये बताओ। अच्छा ये बताओ, शादी के समय का रेशो दिया है और क्या कहा है, शादी कितने वर्ष पहले हुई, मतलब शादी हो चुकी है ना, पुरानी घटना है, यही कह रहा है ना कि शादी हो चुकी। यदि हस्बैंड की शादी मान लो पांच साल पहले हुई तो वाइफ की शादी कितने साल पहले हुई होगी, पांच साल पहले हुई होगी, ऐसा ही है। यदि हस्बैंड की शादी सात साल पहले हुई तो वाइफ की शादी भी सात साल पहले, क्यों, साथ में ही तो हुई थी, साथ में हुई थी ना, मतलब दोनों से जो भी माइनस करोगे वो सेम नंबर माइनस होगा। क्यों? क्योंकि जब समय बैक जाएगा, इनकी शादी के समय हम पहुँचेंगे तो जितने साल पहले पति की शादी हुई उतने ही साल पहले पत्नी की शादी हुई, तो हम बैक जब होंगे तो सेम बैक जाना पड़ेगा।
आज उम्र क्या है? बत्तीस और दूसरे की चौबीस। अब शादी कुछ समय पहले हुई थी तो उम्र तब कम रही होगी। कितना कम रही होगी? जितने वर्ष पहले शादी हुई। मान लो आज कोई बत्तीस साल का है और शादी दस साल पहले हुई तो कब हुई थी? बाईस में। जब वो बाईस साल का था तब हुई थी। यदि कोई आज पैंतीस साल का है और शादी पांच साल पहले हुई तो कब हुई थी? जब वो तीस का था। यही मतलब हुआ। तो क्या करें हम, दोनों की उम्र से क्या कर दें, हस्बैंड की उम्र थर्टी टू और वाइफ की उम्र कितनी? ट्वेंटी फोर। इसमें से कुछ समय माइनस कर लें जितने समय पहले शादी हुई थी। और दोनों से सेम माइनस क्यों किया? क्योंकि सेम टाइम पर ही तो हुई थी, यही था। तो ये उस समय की उम्र बन गई शादी के समय की, और इसका हमें रेशो दिया है कितना? फाइव रेशो थ्री ये दिया है। बताओ क्या हमें x की वैल्यू मिल सकती है? मिल जाएगी। मल्टीप्लाई करो, three into two six, three into three nine, minus three x बराबर गुणा कर लो कितना हो जाएगा एक सौ बीस माइनस फाइव एक्स। क्या किया जाए, फाइव एक्स को यहां ले आए प्लस का हो जाएगा, है ना, और थ्री एक्स अपनी जगह पर है, वन ट्वेंटी नाइनटी सिक्स उस तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा। ठीक है, ये कितना बच रहा है टू एक्स, और ये कितना बच रहा है चौबीस, तो x की वैल्यू क्या बन जाएगी बारह आएगी। तो शादी कब हुई थी? बारह वर्ष पहले हुई थी। ठीक है ना, तो शादी कब हुई थी? बारह वर्ष पहले। लेकिन एक चीज और कर सकते थे, क्या? बहुत ध्यान से देखना, क्या कर सकते थे हम। हमने देखा <clears throat> यहां रेशो में अंतर कितना, दो का, यहां भी अंतर कितना, दो का, और ये रेशो कितना दिया है फाइव रेशो थ्री, यहां भी अंतर कितना है दो का, मतलब सारा रेशो बैलेंस है, बैलेंस चल रहा है। और एक रेशो की वैल्यू कितनी आई है चार, तो हस्बैंड की आज उम्र कितनी, चार इंटू आठ बत्तीस, और शादी के समय चार इंटू पांच कितना होगा, चार इंटू पांच बीस, तब बीस थी उम्र और आज बत्तीस है उम्र, तो शादी कब हुई थी? बारह साल पहले, डायरेक्ट आ जाता। ठीक है ना, क्या कर सकते थे हम, डायरेक्ट इस वन रेशो का मल्टीप्लाई इस फाइव में कर देते तो कितना हो जाता, बीस साल आ जाती उम्र। और तब ये बीस साल का था और आज कितने साल का है, बत्तीस साल का है, तो शादी कब हुई है, बारह साल पहले हुई है। ये भी कर सकते थे, ठीक है ना, लेकिन कब, जब रेशो बैलेंस होगा। यदि वह डिफरेंस अलग होता तो नहीं कर पाते, ठीक है ना। चलो बढ़ जाएं आगे, यहां तक सब ठीक है।
इसमें दोनों टाइप के क्वेश्चन आएंगे, मैथ्स भी आएगा, reasoning भी आएगा, मिक्स आएगा। ये अभी मैथ्स वाला मामला चल रहा है, ठीक है ना। क्या कह रहा है, दस वर्ष पहले ए की उम्र बी की उम्र की आधी थी, ये रेशो दिया है, ध्यान से देखो, ये रेशो है, रेशो ही दिया है। ए की उम्र जो है बी से आधी, ऐसा बोला है, तो रेशो ही तो दिया है। कब की बात है ये? दस साल पहले। ए और बी कब? दस साल पहले। क्या रेशो दिया है? कह रहा है आधी उम्र थी, किसकी आधी उम्र थी? देखो यहां लिख रहा हूं मैं, ए और बी। दस वर्ष पहले ए की उम्र बी की उम्र की आधी थी, यही कहा है कि ए की जो उम्र है वो बी की उम्र की आधी। तो आपको जब भी रिलेशन दिया जाए, ऐसा कहा जाए ए बी का चार गुना है, बी सी का दो गुना है, आधा है, वन बाय फोर है, थ्री बाय फोर है, कुल मिलाकर गुना बोला जाए, इतने गुना है, ठीक है ना। तो आप अपनी इच्छा अनुसार जो आपको अच्छा लगे वो डेटा लिखकर रेशो बना लो, रेशो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। जैसे बोला है ए की उम्र बी की उम्र की आधी, तो बी को आपकी इच्छा से लिख लो जो लिखना है, बी सौ साल का, तो ए कितने साल का? पचास का। नहीं मैं तो इसको तीस साल का लिखूंगा, तो ये कितने का? पंद्रह का। नहीं हमें तो इसको लिखना है, अ, चौबीस साल का, तो ये कितने का हो गया? बारह का होगा। रेशो बना लो, सेम आएगा, एक दो आ रहा है, एक दो आएगा, सेम आएगा, सेम आएगा। हाँ फिर पॉइंट में लिखना पड़ेगा, आएगा फिर भी वही आएगा सेम, बस आपको हाफ करने में दिक्कत जाएगी। आप इवन नंबर लिखोगे तो हाफ करना आसान होगा, ऑड नंबर लिखोगे तो हाफ करने में दिक्कत होगी, आना वही है। जैसे मैं यहां तेरह लिखता तो ये क्या आ जाता, साढ़े छह आता, यही आता। अब इसका पॉइंट हटाते तो नीचे दस आता, ये दस उस तरफ चला जाता, पैंसठ और एक सौ तीस काट देते, सेम आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ना। लेकिन ऑड लिखेंगे तो हमारे लिए समस्या बढ़ जाएगी, कैलकुलेशन बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो क्या आ रहा है रेशो? वन बाय टू। लेकिन आप इतना मत लॉजिक लगाओ, सीधा सीधा क्या बोला है, ए की उम्र बी से आधी, बी से आधी उम्र है ए की, तो ए से दुगना बी, यही हुआ। ए को एक लिख दें और बी को दो लिख दें, हो गया, यही बनाया था। फिर क्या कह रहा है, यदि वर्तमान उम्र का अनुपात एक और रेशो दिया है, कब का, वर्तमान का, कितना, तीन और चार, यही है, ये हो गया। अब क्या करना है, सबसे पहले समय, कितना अंतर है दोनों में, ये दस साल पहले की बात है, ये वर्तमान, तो क्या अंतर है, दस साल का, दस का अंतर है। इन दोनों में क्या डिफरेंस, वन, इन दोनों में भी वन, सब ठीक चल रहा है, ठीक है ना, बैलेंस है। अब क्या करें, ए की उम्र एक अनुपात से कितना हो गई, तीन, कितना बढ़ गई, दो रेशो बढ़ गई। कितने साल में बढ़ी ये, दस साल में।
तो एक रेशो की वैल्यू क्या हो जाएगी? पांच। एक रेशो की वैल्यू पांच हो गई। पूछा क्या है? उनकी वर्तमान उम्र का योग। देखो अब हमारे पास यहां से फिर दो रास्ते हैं, क्या? या तो दोनों की वर्तमान उम्र निकाल लें और फिर जोड़ लें, या फिर रेशो को ही जोड़ दें, ठीक है ना। पांच से एक बार पांच, ए हो गया पांच साल का और बी हो गया पांच इंटू दो, दस साल का। कब? दस साल पहले। ये नहीं पूछा, क्या पूछा है? वर्तमान बताओ, तो किसमें इंटू करें? वर्तमान वाले रेशो में। पांच इंटू तीन पंद्रह साल का ए, पांच इंटू चार बीस साल का बी, यही बनेगा। ए कितने साल का? तीन रेशो के बराबर, तो तीन इंटू पांच कितने साल का हो जाएगा? पंद्रह। और बी कितने साल का हो जाएगा? क्या रेशो है बी का? फोर, तो फोर इंटू फाइव कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। यही बनेगा। अब क्या पूछा है हमसे? टोटल कितना बन रहा है? पैंतीस। या दूसरा तरीका क्या हो सकता था? ए और बी का टोटल कैसे बना सकते थे हम? ए था किसके बराबर? तीन रेशो, और बी था किसके बराबर? चार रेशो। यही है उम्र वर्तमान। देखो तीन रेशो और चार रेशो दोनों को जोड़ दो, कितना हो जाएगा? सात रेशो बनेगा। और एक रेशो की वैल्यू कितनी आई है? पांच, तो भी उम्र क्या आ जाएगी? पैंतीस। ये भी कर सकते थे, ठीक है ना। चाहो तो अलग अलग उम्र निकालकर फिर जोड़ लो, या फिर रेशो को ही जोड़ दो और फिर एक रेशो की वैल्यू पुट कर दो, ठीक है ना, बन जाएगा। चलें आगे बढ़ें। अब आया आपके सामने reasoning का क्वेश्चन। अब ध्यान से पढ़ लो, क्योंकि reasoning मतलब शब्दों में उलझाएगा और मैथ्स केवल कैलकुलेशन कराता है। तो मैथ्स आसान होता है क्यों? केवल कैलकुलेशन तो बनानी है। लेकिन reasoning में क्या दिक्कत है, पहले समझ में तो आए करना क्या है, वो आपको शब्दों में उलझाता जाएगा। देखो क्या कहा है, कह रहा है रोमिला की वर्तमान उम्र जो है पिताजी की वर्तमान उम्र का वन फोर्थ है, एक चौथाई है। छह साल बाद क्या होगा, पिताजी की उम्र कपिल की उम्र से दुगनी होगी। फिर कह रहा है कि यदि कपिल का पांचवा जन्मदिन आठ साल पहले मनाया था तो रोमिला की प्रेजेंट एज बताओ क्या है। देखो घुमा दिया सारा क्वेश्चन, यहां इतने साल आगे जाओ, यहां इतने साल पीछे जाओ, ऐसा तो बार बार समय को चेंज किया है। अब क्या करें हम, हमें सबसे पहले हिंट दिया है क्या कुछ, किसी की उम्र दी है क्या? देखो किसकी उम्र दी है, दी है किसी की उम्र, कपिल की उम्र दी है। देखो ध्यान से क्या कहा है, कपिल का पांचवा बर्थडे मनाया था आठ साल पहले, आठ साल पहले कपिल पांच साल का था, पांचवा बर्थडे कब मनेगा? जब पांच साल का होगा। तो आठ साल पहले कपिल पांच साल का था, तो पांच वो और आठ और बढ़ गए, आज कितने साल का हो गया? आज कपिल तेरह साल का है, क्योंकि आठ साल पहले पांच का था तो पांच साल का तो था और आठ साल ये बढ़ गए, कितना हो गया? तेरह साल का। तो कपिल आज कितने साल का है? तेरह साल का है। अब कपिल से किसको रिलेट किया है? छह साल बाद पिताजी की उम्र कपिल से दुगनी होगी, छह साल बाद होगी ना। कपिल आज तेरह साल का है तो छह साल बाद कपिल की उम्र क्या हो जाएगी? उन्नीस साल का हो जाएगा, छह साल बाद कपिल होगा, तब पिताजी की उम्र इससे डबल होगी। तो पिताजी कितने साल के होंगे? अड़तीस के। कब? छह साल बाद। यदि पिताजी छह साल बाद अड़तीस साल के होंगे तो आज कितने साल के? यदि पिताजी छह साल बाद अड़तीस साल के हैं तो आज कितने के? बत्तीस साल के। और रोमिला की उम्र इनका वन फोर्थ है, बत्तीस का वन फोर्थ क्या आएगा? आठ साल की है रोमिला। कुछ ठीक था? reasoning है, इसमें केवल लॉजिक चलने हैं, कैलकुलेशन का खेल नहीं है, बस हमें उसके शब्दों को समझना पड़ेगा, ठीक है ना। चलो करें शुरू। क्या करें? हमें दिया है क्या? कपिल की उम्र दी है, तो कपिल की प्रेजेंट एज, कपिल की प्रेजेंट एज क्या दी है आपको? पांच साल, पांचवा बर्थडे आठ साल पहले, तो आज कितने साल का? तेरह। यही होगा। आज कपिल कितने साल का है? तेरह साल का। अब कपिल को रिलेट किया है पिताजी से, लेकिन कब? छह साल बाद। तो छह साल बाद, छह साल के बाद कपिल की उम्र क्या बन जाएगी? कपिल की उम्र बन जाएगी, छह जोड़ दें, तेरह में छह जुड़ेगा, कितना हो गया? उन्नीस। तो पिता की उम्र क्या बन जाएगी? कपिल का दुगना, टू इंटू कपिल, यही था। तो टू इंटू नाइनटीन कितने साल के हो गए ये? थर्टी एट के। तो पिताजी की वर्तमान उम्र मिल सकती है, तो पिता की प्रेजेंट एज क्या बन जाएगी? थर्टी एट से माइनस कर लें, कितना? सिक्स। तो आज कितने साल के हैं ये? बत्तीस के। फिर रोमिला में और इनमें रिलेशन दिया है क्या कि रोमिला की जो वर्तमान उम्र है वो कितनी है? पिता की उम्र का वन फोर्थ, यही कहा है। पिताजी की उम्र क्या आ गई? बत्तीस। बत्तीस का वन फोर्थ कितना आ जाएगा? आठ, चार से आठ बार। तो रोमिला कितने साल की है? आठ साल की है, ठीक है ना। बन पाएगा। reasoning का जो भी क्वेश्चन आएगा वो आपको शब्दों में बहुत उलझाने की कोशिश करेगा, ठीक है ना। तो वहां आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। और ये चैप्टर मिक्स है, मैथ्स का क्वेश्चन भी मिलेगा इसमें, reasoning का भी मिलेगा। इसको हम अलग-अलग पढ़ते तो मजा नहीं आता, क्योंकि हम रेशो रेशो अलग पढ़ते, फिर ये वाले अलग पढ़ते तो आपको अजीब लगता, तो इसलिए इसको एक साथ पढ़ लेंगे हम, ठीक है ना। चलो बढ़े आगे। अब जैसे आपको बुक में जब आप इसको पढ़ोगे तो आपको एक तरीका और मिलेगा। क्या मिलेगा? वो शुरुआत से ही शुरुआत करेगा क्वेश्चन की। अब यदि शुरुआत से मैं शुरुआत करूं तो कैसे होगी? रोमिला की वर्तमान उम्र पिताजी की वर्तमान उम्र का वन फोर्थ, माना पिताजी की उम्र एक्स है तो रोमिला की उम्र एक्स अपॉन फोर हो गई, यही होगा। छह वर्ष बाद पिताजी की उम्र एक्स प्लस सिक्स होगी। ये कुछ गड़बड़ हो जाएगा मामला, बार बार एक्स लिखेंगे, इक्वेशन बनेगी, उनको सुलझाएंगे, टफ हो जाएगा क्वेश्चन। तो ये नहीं करना, हम reasoning को reasoning के पैटर्न से और मैथ्स को मैथ्स के हिसाब से करेंगे, ठीक है ना। दोनों को मर्ज करने की कोशिश करेंगे तो टफ हो जाएगा। देखो वापस मैथ्स का क्वेश्चन आ गया, क्या होगा, बन पाएगा? रेशो दिए हैं, रेशो दिख रहे हैं, दिया है ना, ये दिया है एक रेशो, एक रेशो ये दिया है, है रेशो। तो आपको दो लोगों की उम्र दी है, ए और बी की, कब कब की, ए की उम्र बी से दुगनी, कुछ नहीं बोला, कब का है, वर्तमान, आठ वर्ष पहले, यही था। क्या करें, ए की उम्र बी से दुगनी, ए डबल है बी से, तो बी को एक लिख लिया तो ए कितना हो जाएगा, दो हो गया डबल। फिर बोला ए की उम्र बी से चार गुनी, तो ए की उम्र बी से चार गुनी, बी को एक तो ए को चार, ये ठीक है, हो गया, बन जाएगा। देखो ए की उम्र बी से दुगनी, बी को एक लिखा तो ए दो, और ए को एक लिखा तो बी चार, हो गया चार गुना। आप क्या करें, समय का डिफरेंस कितना आ रहा है, आठ वर्ष, इन दोनों में अंतर एक का, इन दोनों में अंतर तीन का, बैलेंस करना पड़ेगा। तीन का यहां मल्टीप्लाई करो, तीन इंटू दो छह, तीन से एक बार तीन, एक का वहां, एक इंटू चार, एक से एक बार एक, ये ठीक था। पुराना रेशो काम का नहीं है, ये खत्म, इसको हटा दो, वरना आप गलती से फिर से उसमें गुणा कर दोगे तो गलत हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है ना। ये ए और ये बी। अब क्या करना है, हमें डिफरेंस चेक करना है। कैसे, कैसे चेक होगा, ये पुरानी उम्र है, देखो आठ साल पुरानी और ये आज की, तो चार रेशो से कहां आ गई उम्र, छह पर। क्यों उल्टा क्यों गिन रहे हैं, ये समय पुराना है, आठ साल पहले का है और ये आज का है, तो वहां से यहां बढ़कर आएगा। तो फोर से कितना हुआ, सिक्स रेशो, क्या बढ़ रहा है, टू रेशो बढ़ रहा है। कितने साल में बढ़ रहा है ये, आठ साल में। तो एक रेशो की वैल्यू क्या बन जाएगी, चार। यहां तक सब ठीक था। अब क्या पूछा है, दोनों की प्रेजेंट एज बता दो। ये वाला रेशो तो काट दिया हमने, ये काम का नहीं है, इसको काट ही देना, वरना क्या होगा, गलती से इसमें मल्टीप्लाई हो गया तो क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। किसमें करना है, नए रेशो में। तो एक ही उम्र कितनी, ए कितना हो जाएगा? सिक्स रेशो, तो क्या बन जाएगा? Six into four, twenty four का ए हो गया। और बी की उम्र क्या बन जाएगी? बी कितना है? थ्री रेशो, और एक रेशो की वैल्यू क्या आई है? चार। कितना हो जाएगा? ये बन जाएंगी दोनों की उम्र कितनी कितनी? बारह और चौबीस। अब देखो जरा, उसने बोला भी था कि वर्तमान उम्र किस रेशो में है, वन और टू, तो बारह और चौबीस क्या आ रहा है? वन और टू आ रहा है, वन और टू आएगा। बढ़े आगे, यहां तक कोई समस्या अभी नहीं, सब ठीक चल रहा है ना? ये ध्यान देना, ये रेशो ही देगा, ऐसे दे देगा, दो गुना, चार गुना, छह गुना, ठीक है ना? बढ़ जाए आगे, देखें बनाए, क्या कह रहे हैं? पिताजी की उम्र पुत्र से चार गुना, तो पिताजी की उम्र जो है वो पुत्र से कितने गुना है? चार गुना, तो पुत्र की उम्र को क्या लिख दें? एक, तो पिताजी की उम्र क्या हो जाएगी? चार, हो गई चार गुना। फिर कह रहा है पांच साल पहले की बात क्या है? नौ गुना थी पिताजी की उम्र, पुत्र की उम्र एक, तो पिताजी की उम्र नौ। ये बन गए रेशो, बन जाएंगे। ये कब की बात है? वर्तमान की। और ये कब की बात है? पांच साल पहले की, ठीक है ना। अब सेकंड स्टेप क्या होती है हमारी? समय का डिफरेंस देख लो कितना चल रहा है, पांच साल का। यहां डिफरेंस तीन का, यहां डिफरेंस आठ का। अनबैलेंस है रेशो, बैलेंस बनाए तो कैसे बनेगा बैलेंस? एट का मल्टीप्लाई यहां पर करो दोनों में, आठ इंटू चार बत्तीस, आठ से एक बार आठ, फिर तीन का मल्टीप्लाई वहां, तीन इंटू नौ सत्ताईस, और तीन से एक बार तीन, ये वाला रेशो खत्म। अनबैलेंस था, बैलेंस कर लिया हमने। ये हो गई पिता की उम्र और ये हो गई पुत्र की उम्र। अब क्या करना है हमें? हमसे कहा है वर्तमान बता दो दोनों की, तो क्या करें बताओ? देखो यहां पर ये पुरानी उम्र है तो सत्ताईस रेशो से कहां पहुंच गए? बत्तीस पर, या ऊपर ऊपर से नहीं निकालना तो इससे निकाल लो, तीन से कहां पहुंच गए? आठ पर। कितना बढ़ा? पांच, ऊपर भी पांच ही आएगा, सेम आएगा, ठीक है ना। तो पांच रेशो की वैल्यू कितनी, कितने साल में बढ़ा? पांच, पांच साल में, तो एक रेशो की वैल्यू क्या हो गई? एक। ये ठीक था। किसकी उम्र पूछी है? पिताजी की। पिताजी की वर्तमान उम्र क्या है? बत्तीस, यही था। पिता की वर्तमान उम्र चल रही है बत्तीस रेशो के बराबर, और एक रेशो की वैल्यू क्या आई है? एक आई है, तो उम्र भी क्या बन जाएगी? बत्तीस वर्ष। यही आएगा, सेम था सभी का। बढ़ जाएं आगे, यहां तक सब ठीक है। केवल रेशो बैलेंस परफेक्ट हो जाएगा तो दिक्कत नहीं होगी। देखो अब थोड़ा सा कुछ चेंज हो गया है ना, हर एक एक दो दो क्वेश्चन में वैरायटी बदलती जाएगी। कह रहा है पांच साल पहले पांच वर्ष पहले क्या था, पुत्र की जो उम्र थी वो पिता की उम्र का एक तिहाई, वन थर्ड कहा है। अब ये क्या मामला है, अब वन थर्ड कैसे लिखें? तो देखो जब कभी भी आपको फ्रैक्शन दे दे या रेशो दे दे, बात एक ही होती है, ठीक है ना। तो क्या बोला है, वन थर्ड। वन थर्ड कैसे लिखते हैं हम, एक बटा तीन ऐसे ही लिखते हैं। तो ये रेशो ही तो दिया है, कितना, एक और तीन का। बताओ पिता कौन पुत्र कौन? इन रेशो में पिताजी की उम्र पुत्र की उम्र कौन कौन सी, एक होगी पुत्र की और तीन होगी पिताजी की, यही बनेगा। अब दिमाग में चल रहा होगा उसने तो वन थर्ड कहा था। जैसे पिताजी यदि 45 साल के होते, मान लो 45 के होते, तो पुत्र की उम्र क्या बनती, वन थर्ड निकालो इसका, 45 का क्या निकालें, वन थर्ड, यही निकलेगा। तो तीन से काटते तो ये क्या आता, 15। पिताजी 45 साल के तो पुत्र 15 साल का, रेशो बनाओ, यही बनेगा। तो यहां पर जब हम ऐसा लिखेंगे तो इसको हम बदल कर भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, देखो अब क्या कर सकते हैं, पिताजी की उम्र मान लो कितनी मान लूं, एक मान लूं, तो बेटे की उम्र क्या हो जाएगी, एक तिहाई, ये निकाल लिया। तीन का यहां क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्या बन जाएगा, बनेगा बेटा, बेटे की उम्र एक तिहाई बोलने का मतलब यह भी होता है कि पिताजी की उम्र तीन गुना है। वही बात तो हुई, एक बटा तीन कर लो या तीन गुना कर लो। बेटे की उम्र चाहिए तो एक बटा तीन करना पड़ेगा और पिताजी की चाहिए तो गुणा तीन करना पड़ेगा, एक ही बात है। तो रेशो ही दिया था, ये कुछ अलग नहीं था, ठीक है ना। चलो क्या करें अब, लिख लें उम्र, पिताजी की उम्र क्या लिख दें, एक और तीन का रेशो है, एक और तीन। फिर अच्छा एज दी है, क्या दिया है, पुत्र की वर्तमान उम्र दी है, कितनी दी है, पुत्र की प्रेजेंट एज क्या दिया है आपको, सत्रह वर्ष, यही दिया है। और क्या दिया है आपको, रेशो दिया है। अब रेशो क्या दिया है, रेशो दिया है पुत्र की उम्र और पिता की उम्र कितनी दी है, एक और तीन। ये कब का रेशो है, वर्तमान का रेशो है, और वर्तमान ही उम्र दी है कितनी, सत्रह। तो यहां से पुत्र की वर्तमान उम्र क्या बन रही है, एक रेशो, एक रेशो ही तो बनी। रेशो के हिसाब से क्या है, एक रेशो, और वर्ष के हिसाब से क्या दिया है, सत्रह। तो एक रेशो की वैल्यू क्या बन गई, सत्रह बनेगी। एक रेशो की वैल्यू क्या बन गई, सत्रह। तो बताओ क्या पिताजी की वर्तमान उम्र निकाल सकते हैं, कितनी है, तीन रेशो के बराबर। तो पिताजी की वर्तमान उम्र क्या हो गई, पिता की वर्तमान उम्र कितनी? तीन रेशो के बराबर, तो तीन इंटू सत्रह कितना बन जाएगा? फिफ्टी वन, यही बनेगा। ये नहीं पूछा हमसे, क्या पूछ रहा है? तीन साल बाद पिताजी कितने वर्ष के होंगे, आज कितने के हैं? फिफ्टी वन, तो तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद पिता कितने साल के हो जाएंगे? फिफ्टी वन में प्लस थ्री कर दो, कितना हो जाएगा? फिफ्टी फोर ईयर्स, यही बनेगा।
पाँच साल पहले की
कौन सा वाला?
फिफ्टी वन में पाँच वर्ष पूर्व।
अच्छा कुछ गड़बड़ हुआ, क्या हुआ? पांच वर्ष पहले भी तो लिखा था इसमें, ये गड़बड़ कर दी ऐसा, पांच साल पहले था ये। चलो थोड़ा सा कुछ चेंज करना पड़ेगा। क्या चेंज करना पड़ेगा? यहां पर हम एक चीज मिस कर गए, क्या? ये पांच साल पहले की उम्र दी थी, क्या दी थी? ये जो रेशो दिया था ना, ये पुराना रेशो था। कितना पुराना था? पांच साल पुराना। यदि रेशो पुराना दिया है, या मैं ऐसा कह दूं, पुराना ना कहकर मैं ये कह दूं कि जिस समय का रेशो दिया होता है उसी समय का हमें डेटा चाहिए। डेटा मतलब ओरिजिनल डेटा, उम्र चाहिए। तो ये रेशो कब का था? पांच साल पुराना था। ये रेशो था पांच साल पहले का। ये रेशो कब का है? पांच साल पहले का। और ये उम्र कब की है? आज की। तो इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं होता। फिर क्या करें हम? हमें इस उम्र को थोड़ा सा शिफ्ट करना पड़ेगा। कितना शिफ्ट कर दें बताओ? पांच साल पीछे या आगे? ये रेशो कब का है? पांच साल पहले का। कभी भी रेशो को शिफ्ट नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कर सकते कि ये पांच साल पहले का रेशो है, वर्तमान बनाना है तो एक में भी पांच और तीन में भी पांच जोड़ दें, ऐसा नहीं होता, ठीक है ना। जब कभी भी हम शिफ्टिंग करेंगे तो किसकी शिफ्टिंग होगी? एज की शिफ्टिंग होगी। एज कितनी थी? सत्रह। कब है सत्रह? आज है सत्रह। तो बताओ पांच साल पहले क्या रही होगी? पांच साल पहले क्यों जा रहे हैं? क्योंकि रेशो को शिफ्ट नहीं कर सकते, ये पांच साल पहले का ही रहेगा। तो पांच साल पहले उम्र क्या होगी? तो पांच वर्ष पहले कितनी उम्र रही होगी? सत्रह में से पांच घटा दो, कितना आएगा? बारह। पांच साल पहले कितने साल का था ये? बारह। तो अब एक रेशो की वैल्यू क्या बन जाएगी? बारह। क्यों? क्योंकि रेशो कब का है? पांच साल पुराना, तब उम्र क्या थी? बारह। तो पिताजी की उम्र भी कब की आएगी? अब ये पांच साल पहले की आएगी। पिताजी की उम्र भी कब की मिलने वाली है? पांच साल पहले की। क्यों? क्योंकि रेशो पुराना है। पांच साल पहले कितने साल के थे पिताजी? तीन रेशो के बराबर। और तीन रेशो मतलब तीन इंटू बारह कितना आएगा? छत्तीस। पिताजी पांच साल पहले छत्तीस के थे और पूछा क्या है? तीन साल बाद। ये उम्र कब की है? पांच साल पहले। कब से पांच साल पहले? आज से। आज से पांच साल पहले का दिया है और पूछा कब है? आज से तीन साल बाद। तो पांच का गैप पुराना और तीन का गैप वर्तमान से आगे। टोटल कितना जुड़ेगा? आठ जुड़ेगा। या फिर क्या कर ले, पहले इसमें पांच जोड़ ले तो वर्तमान आ जाएगा। इसको वर्तमान ले आए, कैसे आएगा?
छत्तीस में कितना जोड़ दूं? पांच। पांच क्यों? क्योंकि ये पांच साल पुरानी है। कितना हो जाएगा? फोर्टी वन। ये नहीं पूछा हमसे, क्या पूछा है? तीन साल आगे ले जाओ, तो तीन साल बाद क्या हो जाएगा? तीन साल बाद फोर्टी वन प्लस थ्री, पिताजी कितने साल के हो जाएंगे? फोर्टी फोर के, ठीक है ना। तो हमें थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि रेशो कब का दिया है और एज कब की दी है, ठीक है ना। ये एक छोटा सा एक टाइम मिस करने के कारण क्वेश्चन चेंज हो जाएगा, है ना। तो थोड़ा ध्यान रखना। चलिए देखा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं क्या कह रहा है। यहां पर कहा है कि मेरी वर्तमान उम्र पुत्र से तीन गुनी है। पिताजी ने ये स्टेटमेंट दिया है क्या कि, अ, उनकी जो उम्र है वो बेटे की उम्र का तीन गुना है, मतलब रेशो दिया है। कब का रेशो है ये? वर्तमान का रेशो है। हमें एक रेशो मिला, कब का रेशो मिला? वर्तमान का रेशो मिला। कितना दिया है हमें? रेशो दिया है तीन गुना, मतलब बेटे की उम्र को यदि एक लिखा जाए तो पिताजी की उम्र क्या हो जाएगी? तीन। तो यहां पर यदि हम लिख लें पिता और ये हो गया पुत्र, तो पुत्र की उम्र क्या लिखी जाए? एक, तो वर्तमान पिताजी की उम्र क्या हो गई? तीन। ये रेशो बन गया। अब कह रहा है पांच साल के बाद, पांच साल के बाद, पांच साल बाद क्या कंडीशन है? पांच साल बाद बोल रहा है कि पुत्र से कितना हो जाएगा? Five by two times. Five by two times मतलब अब इसको कैसे बनाए, तो मैंने आपको बताया था कि यदि फ्रैक्शन लिखा हो, ये फ्रैक्शन लिखा है फाइव बाय टू, <clears throat> तो फ्रैक्शन का मतलब भी क्या होता है? रेशो ही होता है। इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, लिखा जा सकता है। अब एक टेंशन, कौन सी वाली उम्र किसकी, तो ज्यादा वाली पिताजी की और कम वाली बेटे की, ऐसा लिख लो। तो कितना हो जाएगा? ये फाइव और ये टू, ये हो गया। अब क्या करते हैं हम, नेक्स्ट स्टेप क्या था, हमें देखना है डिफरेंस कहां पर, समय में। देखो समय में क्या डिफरेंस है, ये प्रेजेंट और ये पांच साल बाद, तो क्या डिफरेंस है? पांच साल का अंतर है समय में, यही था। अब क्या चेक करना है हमें, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का डिफरेंस। तो यहां कितना डिफरेंस है? दो का, और यहां कितना डिफरेंस है? तीन का। बैलेंस है क्या रेशो? नहीं, बनाना पड़ेगा। तीन का मल्टीप्लाई इन दोनों में, दो का मल्टीप्लाई इन दोनों में, यही होगा। चलो करते हैं कितना आएगा। <clears throat> थ्री इंटू थ्री और थ्री इंटू वन, फिर टू इंटू फाइव और टू इंटू टू, ये ठीक था, ये बन गया। अब क्या करना है, आपको याद होगा मैंने आपसे कहा था पुराना वाले रेशियो खत्म, इसका यूज मत करना, ये क्वेश्चन गलत करा देगा, ठीक है ना। अब ऊपर जिसकी उम्र लिखी है वो कौन है? पिता, और नीचे जिसकी उम्र लिखी है वो कौन है? पुत्र। ये हो गए पिता पुत्र। अब क्या करना है हमें, हमें देखना है रेशो में अंतर कितना आ रहा है। तो देखो कितना आ रहा है, नाइन रेशो से पिताजी की उम्र कहां पहुंच गई? टेन रेशो पर। नाइन से टेन हो गई, कितना बढ़ गई? वन रेशो बढ़ गई। इसको हटा दें, उम्र बढ़ गई है वन रेशो, वन रेशो उम्र बढ़ रही है कितने समय में? समय कितना लगा? पांच साल लग गए। पांच साल में जो है एक रेशो उम्र बढ़ रही है, यही कहा हमसे। अब पूछा क्या है, तो मेरी वर्तमान उम्र, मेरी मतलब पिताजी ने कहा है, ये पिताजी की हमें कौन सी एज बतानी है? वर्तमान, ये पूछा है हमसे, यही पूछा है। तो चलो बनाते हैं। पिताजी की वर्तमान उम्र क्या बन जाएगी? पिता की प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी? कितना है? नाइन रेशो के बराबर, यही था। और वन रेशो की वैल्यू कितनी आई है? फाइव, तो नाइन इंटू फाइव कितना हो जाएगा? फोर्टी फाइव ईयर्स के हैं, यही आएगा। पिताजी की उम्र कितनी है? फोर्टी फाइव ईयर। सेम था, बना पाए, इजी है। चलो बढ़े आगे, देखा जाए नेक्स्ट। बस केवल रेशो में क्या किया इसने कि अभी तक नॉर्मल देता था, फ्रैक्शन दे दिया, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। फाइव अपॉइंट टू का मतलब फाइव रेशो टू, तो फाइव हो गई पिताजी की उम्र और दो हो गई बेटे की उम्र। यदि फिर भी ऐसा लग रहा है कि कुछ गड़बड़ हो सकता है तो क्या करो, देखो फिर कुछ गड़बड़ हुई। क्या दिया था ये, क्या दिया है? पिताजी और पुत्र। यदि मैं ऐसा लिखता कि पिता की उम्र जो है पुत्र का फाइव बाय टू, तो ऐसा लिख सकता था क्या? पिता की उम्र कितनी है, पुत्र की उम्र का कितना, फाइव बाय टू, ये ठीक था। अब हम नाम एक तरफ कर लें, पिता यहां आ जाएंगे और पुत्र नीचे, यही बनेगा, बराबर क्या हो जाएगा फाइव बाय टू। देखो डायरेक्ट हमने यही रेशियो उठाया था तो बनना यही है, तो क्यों ना हम डायरेक्ट लिख लें भाई। बार बार यदि हम ऐसे बनाएंगे तो समय ज्यादा लगेगा, तो आप इसको डायरेक्ट एज अ रेशियो उठा लो। चले आगे, बढ़ जाएं आगे, यहां तक सब ठीक है। देखा नेक्स्ट बन जाएगा, इसको बनाते हैं। क्या कह रहा है, कहा है कि एक बेटा, एक पुत्र अपने पिता से, सॉरी एक पिता अपने पुत्र से पांच गुना है। पिताजी की उम्र जो है वो बेटे से फाइव टाइम्स है। तो यहां पर आपसे कहा है कि पिताजी की जो उम्र है वो कितनी है, बेटे की उम्र का कितना, फाइव टाइम्स। तो इसको क्या लिख दूं, बेटे की उम्र को वन, तो पिताजी की उम्र क्या हो जाएगी, फाइव। कब का रेशो है ये, ये वर्तमान है क्योंकि समय नहीं बताया तो ये प्रेजेंट हो गया। अब कह रहा है पंद्रह साल के बाद, फिफ्टीन इयर्स के बाद, फिफ्टीन इयर्स के बाद क्या कंडीशन बननी है, रेशो हो जाएगा फाइव रेशो टू, मतलब फाइव पिताजी की एज और टू बेटे की एज। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, डिफरेंस देखना है। यहां पर डिफरेंस कितना, फोर का, यहां डिफरेंस कितना, थ्री का। बैलेंस कर दो, थ्री का मल्टीप्लाई इन दोनों में, three into five, three into one, फिर फोर का इंटू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी और एट। ये ठीक था। अब हमारा जो पुराना वाला रेशो था ये खत्म, ये हमारे काम का नहीं बचा, ठीक है ना, ये खत्म हो गया। यहाँ पर ये ऊपर वाला डेटा किसका लिखा है? पिताजी का, और नीचे वाला डेटा लिखा है पुत्र का, बेटे का। अब पूछा क्या है हमसे कि पंद्रह वर्ष पहले जो है वो पिताजी की उम्र बताओ, ध्यान देना है ना, बहुत ध्यान देना। क्या लिखा है? पंद्रह वर्ष के बाद, और यहां क्या पूछा है? पंद्रह वर्ष पहले, ठीक है ना। चलो बनाए, क्या करना है हमें, हम देखो पंद्रह वर्ष पहले की उम्र डायरेक्ट नहीं निकाल सकते, लेकिन वर्तमान तो निकाल सकते हैं ना, प्रेजेंट तो मिल सकती है हमें, प्रेजेंट एज मिल जाएगी, उसमें से फिफ्टीन माइनस कर लेंगे तो पुरानी एज मिल जाएगी। किसकी उम्र पूछी है? पिताजी की, तो पिताजी की वर्तमान उम्र कितनी है? ये फिफ्टीन। पहले एक रेशो की वैल्यू पता कर लें, कैसे पता चलेगी? फिफ्टीन रेशो से कहां पहुंच गई इनकी एज? ट्वेंटी पर। कितना रेशो बढ़ गई? कितना बढ़ रही है? पांच रेशो बढ़ गई, पांच रेशो बढ़ गई। कितने साल में बढ़ गई? देखो यहां डिफरेंस कितना है, पंद्रह साल का। कितने साल में बढ़ गई ये? पंद्रह साल में। तो एक रेशो की वैल्यू क्या बन जाएगी? एक रेशो क्या बन जाएगा? तीन के बराबर बनेगा। वन रेशो की वैल्यू थ्री आ गई। अब क्या चाहिए? पिताजी की वर्तमान उम्र कितनी है? फिफ्टीन रेशो के बराबर। पिता की वर्तमान एज, पिता की प्रेजेंट एज क्या बन जाएगी? फिफ्टीन रेशो के बराबर, यही था। और एक रेशो की वैल्यू कितनी है? थ्री, तो ये कितना हो जाएगा? फोर्टी फाइव। लेकिन फोर्टी फाइव के तो आज हैं, हमसे आज की उम्र नहीं पूछी, कब की पूछी है? पंद्रह वर्ष पहले क्या उम्र रही थी। तो क्या करना पड़ेगा? माइनस कर लें, यही होगा। पंद्रह साल पहले फिफ्टीन इयर्स एगो क्या उम्र थी? फोर्टी फाइव से माइनस कर लें, कितना? फिफ्टीन, तो क्या एज आ जाएगी? तीस वर्ष। पंद्रह साल पहले पिता कितने साल के थे? तीस साल के थे। ये ठीक था, बन गया था, सेम आया था, थर्टी ही आया था सभी का, ठीक है ना। चलो बढ़ जाएं आगे। क्या करना है? केवल रेशो को बैलेंस, वन रेशो की वैल्यू जो पूछा है उसकी वैल्यू, डायरेक्ट नहीं दी तो प्रेजेंट निकाल लो, आगे का पूछा है तो प्लस कर लो, और पुराना पूछा है तो माइनस कर लो, ठीक है ना। चलो बढ़ जाएं आगे। देखो इसको बनाते हैं, क्या कहा है क्वेश्चन ने? पांच वर्ष बाद पिता जो हैं वो पुत्र से तीन गुना होंगे। कब होंगे? पांच वर्ष बाद होंगे। और क्या दिया है? पांच वर्ष पहले पिता पुत्र से सात गुना थे। एक समय दिया है पुराना और एक दिया है आने वाला, वर्तमान नहीं दिया, प्रेजेंट नहीं दिया। तो पहले क्या करें? पहले वाला लिख लें और फिर आने वाला लिख लें, ऐसा लिख लें। तो पांच वर्ष पहले क्या कंडीशन थी?
पांच वर्ष पहले क्या रेशो दिया है? सात गुना थे पिताजी, तो पिताजी की उम्र और पुत्र की उम्र, पिताजी की उम्र कितने गुना? सात गुना, तो वन रेशो सेवन, यही रेशो बनेगा, ठीक है ना। सात गुना है, इसको वन लिखा तो ये सेवन। अब क्या कह रहा है, पांच साल बाद, तो पांच वर्ष बाद क्या स्थिति बननी है? पांच वर्ष बाद क्या स्थिति बनेगी? पिताजी तीन गुना होंगे, तो बेटे की उम्र को एक लिखा तो पिताजी की उम्र तीन हो जाएगी। ये ठीक था। अब हम क्या करते थे, समय का डिफरेंस देख लें, इन दोनों समय में बताओ कितना अंतर, दस का। क्यों? एक है पांच वर्ष पहले, कब से? वर्तमान से, आज से, आज से पांच वर्ष पहले का समय है एक, तो आज वर्तमान में आने के लिए पांच जुड़ेगा। फिर एक पांच वर्ष बाद है, कब से पांच वर्ष बाद? वर्तमान से, तो एक पांच पुराना और एक पांच आगे का फ्यूचर का कितना हो गया? दस। दोनों में डिफरेंस क्या बन रहा है? दस वर्ष का, यही बनेगा, दस वर्ष का अंतर है। अब क्या करना है हमें, रेशो, यहां कितना डिफरेंस छह और यहां कितना डिफरेंस दो, बैलेंस कर दो, टू का मल्टीप्लाई दोनों में, ठीक था, और छह का मल्टीप्लाई यहां दोनों में, ये हो गया। अब पुराना वाला रेशो खत्म, ये किसी काम का नहीं बचा, ये हटा दिया। अब ऊपर वाली एज किसकी लिखी है? पिताजी की, और नीचे एज लिखी है किसकी? बेटे की। चलो बढ़े आगे। अब करना क्या है हमें, अब देखना है कि रेशो में क्या डिफरेंस बन रहा है। तो देखो 14 से कहां पहुंच गए, 18 पर, कितना बढ़ा? चार रेशो बढ़ गया। नीचे चेक कर लो, दो से कहां पहुंचे, छह पर, कितना रेशो बढ़ रहा है? चार रेशो बढ़ रहा है। कितना बढ़ गया? चार रेशो बढ़ गया। कितने साल में बढ़ा है ये? चार रेशो कितने साल में, समय कितना हुआ है? दस। चार रेशो बढ़ा दस साल में, तो एक रेशो की वैल्यू क्या आ जाएगी? एक रेशो बराबर फोर से डिवाइड कर दो, क्या आएगा? टू पॉइंट फाइव, यही आना है। वन रेशो की वैल्यू क्या हो गई? टू पॉइंट फाइव। क्या पूछा है? पिताजी की वर्तमान उम्र बता दो। आप दोनों में से किसी भी रेशो में मल्टीप्लाई कर लो, दोनों से ही प्रेजेंट नहीं आनी। इससे उम्र कब की आएगी? पांच वर्ष पहले की, और इससे पांच वर्ष बाद की। यदि पांच वर्ष पहले की उम्र हमें पता चल गई तो उसमें पांच प्लस करेंगे, प्लस फाइव करेंगे, वर्तमान आ जाएंगे। पांच वर्ष बाद की पता चल गई तो माइनस फाइव करके वर्तमान आ जाएंगे, हो जाएगा। तो क्या करें, कहीं से भी निकाल लो। तो पांच वर्ष पहले पाँच वर्ष पहले पिता की उम्र क्या थी? पाँच वर्ष पहले पिताजी की एज क्या रही है? फोर्टीन रेशो, चौदह रेशो के बराबर क्या थी? चौदह रेशो के बराबर थी। और एक रेशो की वैल्यू कितनी आई है? टू पॉइंट फाइव, यही आया। ठीक था, मल्टीप्लाई कर ले तो कैसे कर लें? चौदह का पहले दो में कितना हुआ? अट्ठाईस, और फिर चौदह का आधा सात, तो अट्ठाईस और सात कितना हो गया? पैंतीस, यही आएगा इसका मल्टीप्लाई। ठीक है ना, पहले दोगुना कर लें तो अट्ठाईस और फिर आधा और तो ढाई गुना हो जाएगा। चौदह का दो गुना अट्ठाईस और आधा कितना सात, तो अट्ठाईस और सात ढाई गुना हो गया। कितना हो गया? पैंतीस, या डायरेक्ट गुणा कर लो जो अच्छा लगता हो। ठीक है ना। अब ये उम्र कब की है? पाँच साल पुरानी, ये नहीं पूछी हमसे, क्या पूछा है? वर्तमान बताओ। तो वर्तमान के लिए क्या होगा? इसमें ऐड होगा थर्टी फाइव में ऐड करना पड़ेगा कितना? फाइव, तो क्या बन जाएगा? फोर्टी, यही आएगा। कितने साल के हैं आज? आज उनकी एज है फोर्टी, यही आएगा। चलो बढ़ जाएं आगे, यहां तक सब ठीक है, बन पा रहा है। देखें नेक्स्ट, इसको बनाओ। कह रहा है एक व्यक्ति की उम्र बेटी की उम्र के तीन गुने से तीन वर्ष अधिक है। अब रेशो नहीं दिया, देखो तीन गुने से तीन ज्यादा, रेशो में नहीं जोड़ सकते हम तीन, कैसे जोड़ेंगे? फिर बोल रहा है तीन वर्ष बाद उसकी उम्र बेटी की उम्र के दो गुने से दस वर्ष अधिक होगी, तो दोनों की प्रेजेंटेज बता दो। तो यहाँ पर रिलेशन दिया है कि एक व्यक्ति की उम्र बेटी की उम्र के तीन गुने से तीन वर्ष अधिक, तो क्या किया जाए? मान लें, माना बेटी की प्रेजेंट एज, माना बेटी की प्रेजेंट एज कितनी मान लें? एक्स वर्ष। ठीक है ना। अब क्या कह रहा है हमसे कि एक व्यक्ति की उम्र बेटी की उम्र के तीन गुने से तीन वर्ष ज्यादा, तो पिताजी की उम्र क्या आ जाएगी? क्या कह रहा है? पहले थ्री टाइम्स कर दो, थ्री एक्स, और फिर तीन और ज्यादा। ठीक था, तीन गुना कर दिया और तीन ज्यादा कर दिया, तो तीन गुना थ्री का मल्टीप्लाई तीन ज्यादा तो प्लस थ्री हो गया। अब कह रहा है तीन साल के बाद, तो पहले तीन साल बाद तो चले, तीन वर्ष के बाद क्या हालात होंगे? तीन वर्ष बाद, आज यदि कोई बीस साल का है तो तीन साल बाद तेईस का होगा, बढ़ जाएगी उम्र। तीन वर्ष बाद बेटी की उम्र क्या एक्स ही रहेगी, बढ़ जाएगी, कितनी हो जाएगी? एक्स प्लस थ्री हो जाएगी, होगी।
पिता की उम्र भी बढ़ जाएगी। कितना बढ़ जाएगी? थ्री एक्स प्लस थ्री तो पहले से थी, प्लस थ्री और हो जाएगी। तो इसको क्या लिख पाएंगे हम? थ्री एक्स प्लस सिक्स, ये पिताजी की उम्र हो जाएगी। अब कह रहा है कि तीन साल के बाद की जो स्थिति है क्या बन रही है? तीन वर्ष बाद बेटी की उम्र पिता की उम्र के दो गुने से दस वर्ष ज्यादा है। अब इसका क्या मीनिंग हुआ वो समझते हैं, ठीक है ना। हमसे कहा है कि बेटी की उम्र जो, सॉरी पिताजी की उम्र जो है, एक तरफ मैंने लिखा बेटी की उम्र और एक तरफ लिखा पिता की उम्र। समझना अब यहां से ही क्वेश्चन गलत होने के चांसेस बनेंगे। क्या करना है, हमसे कहा है कि पिताजी की उम्र और बेटी की उम्र कब की, तीन वर्ष बाद की, ये रही हमारे पास, लिख दें कितनी कितनी है। बेटी की उम्र है एक्स प्लस थ्री और पिताजी की उम्र क्या है, थ्री एक्स प्लस सिक्स, यही आई है, ठीक था। अब इन दोनों में रिलेशन बताया है, क्या बताया है कि तीन वर्ष बाद बेटी की उम्र पिता की उम्र के दो गुने से दस ज्यादा। पिताजी की उम्र जो है ना, ये ये बेटी की उम्र के दुगने से भी ज्यादा है। दुगने से कितनी ज्यादा? दस ज्यादा। अब यदि ये दोनों अलग अलग लिखे रहे तो हम इनको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो क्या करें, बीच में यदि बराबर का साइन आ जाए, बीच में यदि बराबर आ जाए तो हम x की वैल्यू निकाल पाएंगे, निकल जाएगी। और बराबर का साइन कब लगा पाएंगे? जब दोनों तरफ वैल्यू इक्वल हो जाए। जैसे अभी क्या बोला है, पिताजी की उम्र बेटी के दुगने से दस ज्यादा है। मान लो इस क्वेश्चन से अलग हटते हैं, यदि बेटी की उम्र यदि बेटी की उम्र दस वर्ष होती तो पिता की उम्र दो गुने से दस ज्यादा है, ये तीस होती। ये कह रहा है, ये यही कहा है कि पिताजी की उम्र बेटी के दुगने से दस ज्यादा है। अब मैं बीच में बराबर का साइन लगाना चाहता हूं, बताओ लगा दूं? नहीं लगा सकते। क्यों? कब लगेगा? जब ये तीस हो जाए या ये दस हो जाए, तब बराबर लगा पाएंगे। अब मुझे बराबर लगाना है तो करना क्या पड़ेगा, इन्होंने कहा कि पिताजी की जो उम्र है वो बेटी की उम्र से कितना, दो गुने से दस ज्यादा। कौन है दो गुने से दस ज्यादा? पिताजी। तो हमें दो का गुणा यहां करना पड़ेगा। क्या बराबर हुआ? नहीं, क्योंकि दस ज्यादा भी है तो दस जुड़ेगा भी कहां, इसी तरफ। देखो अब बराबर लगा सकते हैं, अब हो गया बराबर, बन गया। तो जब भी आपको ऐसी इक्वेशन बनानी है तो जिसको दुगना बोला है उसको दोगुना नहीं करते, किसको करते हैं? दूसरी पार्टी को। क्यों? तब तो इक्वल हो पाएगा, होगा। यहां पर हम इक्वेशन में बीच में बराबर लगाना चाहते हैं और बराबर कब लगेगा? जब वैल्यू बराबर होगी। ऐसे ही होगा जैसे जब तराजू में तोला जाता था, आज तो इलेक्ट, इलेक्ट्रॉनिक चलती हैं चीजें तो इनमें दिक्कत नहीं है। पुराना जो तराजू होता था उसमें क्या करते थे, या तो जो चीज नाप रहे हो वो कम कर लो या वजन बढ़ा दो।
भाई बांट बड़ा रख दो या जो चीज आपने रखी है उसको कम कर लो, दोनों से बैलेंस बना सकते हैं, तो यहाँ भी दोनों से बना सकते हैं। कैसे? जैसे मैंने उधर दस जोड़ा था, उधर दस ना जोड़कर इधर दस घटा दो, तो भी तो बैलेंस होगा। तो यहाँ केवल और केवल दिमाग में इतना सा फिट कर लो, बराबर करना है दोनों तरफ वैल्यू। कैसे होगी? तो कैसे होगी? पिताजी की उम्र जो है वो दुगने से दस ज्यादा है, तो ये ऑलरेडी दुगने से दस ज्यादा है, और दुगने से दस ज्यादा कर दिया तो और ज्यादा हो जाएगी। ये नहीं करना। किसको करेंगे दुगना? बेटी की उम्र को, और दस ज्यादा भी किसको करना है? बेटी की उम्र को, ठीक है ना। तो क्या करें हम इसमें, यहां पर पहले तो दो का मल्टीप्लाई हो गया दुगना, अभी बराबर नहीं हुआ, दस ज्यादा भी है तो दस जुड़ेगा भी, अब बराबर हो गया, अब बराबर हो गए, ठीक है ना, क्योंकि पिताजी की उम्र दुगने से दस ज्यादा थी तो दो का मल्टीप्लाई कहां, बेटी की उम्र में, और दस जोड़ा भी कहां, बेटी की उम्र में। चलो कर लें कैलकुलेट, ये कितना हो जाएगा, two x plus two into three six plus ten equals to, ये टेन में तो नहीं होना मल्टीप्लाई, नहीं प्लस में लिखा है ना, कितना हो जाएगा थ्री एक्स प्लस सिक्स, ये दोनों जुड़ सकते हैं, तो क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस सिक्सटीन बराबर थ्री एक्स प्लस सिक्स। आप क्या करें, छह को यहां ले आओ, टू एक्स को वहां भेज दो, तो सिक्सटीन माइनस सिक्स बराबर कितना हो जाएगा three x minus two x, तो एक्स बचा और यहां कितना बचा दस, एक्स की वैल्यू क्या आ गई टेन। क्या पूछा है हमसे? हमसे पूछा है दोनों की प्रेजेंटेज बता दो, तो दोनों की प्रेजेंटेज कौन सी वाली है, ये ये है प्रेजेंटेज। बेटी की प्रेजेंटेज क्या थी, एक्स आ चुकी कितनी, दस वर्ष, तो बेटी की उम्र क्या आ गई दस वर्ष, यही आएगी। पिताजी की उम्र क्या बन जाएगी, वैल्यू पुट कर दें, यहां एक्स की वैल्यू रख दें, तो थ्री इंटू एक्स की वैल्यू कितनी आई टेन, और फिर प्लस थ्री कितना हो जाएगा, पहले मल्टीप्लाई करते हैं, दस इंटू तीन तीस और प्लस तीन कितना हो जाएगा थर्टी थ्री, तैंतीस वर्ष। ये कुछ ठीक था। ये जो लेवल है जिसमें आपको रेशो के साथ प्लस माइनस देता है कि तीन गुने से दो ज्यादा, पांच गुने से दस कम, यहाँ डायरेक्ट रेशो नहीं लगता। क्यों नहीं लगता? क्योंकि प्लस माइनस भी तो लगाना है। ज्यादा कम बोल दिया ना तो वो रेशो में बैलेंस कैसे होगा, तो डायरेक्ट बैलेंस नहीं कर सकते, उसको आपको प्लस माइनस ही लिखना पड़ेगा। और जैसे ही रेशो के साथ प्लस माइनस आया तो आप अभी तक जो करते आए थे वो नहीं हो सकता अब। क्यों? क्योंकि वो प्लस माइनस कहाँ एडजस्ट करोगे, फिर आपको ये बेसिक पे आना पड़ेगा, ठीक है ना। बन पाएगा, हो पाएगा? देखें नेक्स्ट ट्राई करें, करें कोशिश। चलो देखो इसको बनाओ, अच्छा एक चीज और ध्यान रखना, हर एक क्वेश्चन एक जैसा नहीं होता इसमें। क्यों? क्योंकि अलग-अलग तरीके से बोलेगा तो आपको हर क्वेश्चन नया सा दिखेगा। और हर क्वेश्चन की शुरुआत जो है कैसे होगी कि आ, ऐसा कोई व्यक्ति ढूंढो जिससे किसी दूसरे की उम्र को जोड़ा हो। जैसे बोला कि बे, बेटे की उम्र पिताजी की उम्र की आधी है, तो क्या करें, पिताजी को एक्स मान लें, आधा कर दें तो बेटे की उम्र आ गई। या फिर माताजी की उम्र बेटे की उम्र का तीन गुना, तो बेटे को एक्स मान लो, माताजी की उम्र तीन गुना हो गई। तो किससे जोड़ना शुरू किया है उसने, वहां से एक्स बनाओ और आगे जो जो रिलेशन बनाता गया वो बढ़ाते जाओ, ठीक है ना। तो देखो करो कोशिश, हो पाएगा, बन पा रहा है। ये कहानी समझ में आ रही है क्या लिखी है? मैं भाई से उम्र में एक बटा तीन गुना बड़ा हूं, इसका क्या मीनिंग हुआ? देखो जैसे आपसे कहा कि दो व्यक्ति हैं राम और श्याम। अब मैंने कहा कि राम की जो उम्र है वो तीस वर्ष है, ठीक है। अब मैंने कह दिया श्याम की जो उम्र है वो राम की उम्र का एक बटा तीन है, वन थर्ड है। किसकी उम्र? श्याम की। किसका वन थर्ड? राम की उम्र का। तो क्या लिख देंगे हम? तीस का एक तिहाई। कितने साल का हो गया ये? दस का होगा, दस साल का। ये ठीक था, ये तीस साल का, वो दस साल का। कब होगा? जब ये कहा होता कि श्याम की उम्र राम की उम्र का एक बटा तीन है, वन थर्ड है। लेकिन ऐसा नहीं कहा। क्या कहा है? एक बटा तीन गुना ज्यादा है, ये कहा है। देखो वन थर्ड बड़ा होना छोटा होना, ये क्या होता है? ज्यादा या कम डिफरेंस बताता है। तो कह रहा है यदि राम तीस साल का है, यदि राम तीस साल का है तो श्याम एक बटा तीन बड़ा है, ऐसा कहा है। तो एक बटा तीन बड़ा मतलब तीस का एक बटा तीन निकालो, कितना आएगा? दस वर्ष बड़ा है, ऐसा बोल रहा है। एक बटा तीन बड़ा है तो तीस ये और दस ये, कितने साल का हो जाएगा? चालीस का हो जाएगा श्याम। होगा। क्यों? क्योंकि एक बटा तीन गुना नहीं बोला, वन थर्ड नहीं बोला, वन थर्ड ज्यादा है ऐसा कहा है। जैसे आपका भाई आपसे दो वर्ष बड़ा है, समझना मैं जो कह रहा हूं क्या कहना चाह रहा हूं मैं।
आपके भाई की उम्र आपसे दो वर्ष ज़्यादा है तो आपकी उम्र यदि बीस है तो उनकी उम्र बीस तो है ही, दो और है। यही मतलब हुआ। तो यहाँ पर राम की उम्र यदि तीस और श्याम वन थर्ड ज़्यादा है तो तीस तो है ही, दस और है। तीस तो है, वन थर्ड एक्स्ट्रा है। मैं डायरेक्ट लिखता तो पता है कैसे लिखता? राम की उम्र प्लस राम का ही कितना? वन थर्ड ऐसे लिखते तो ये श्याम की उम्र बनती कितनी? चालीस। ये ठीक था। राम की उम्र प्लस राम का वन थर्ड, राम की उम्र प्लस इतना बड़ा, ये जोड़ दिया। ठीक था। चलो अब इसमें लगाएँ जरा क्या कंसेप्ट लगेगा, हो पाएगा? क्या कहा है देखो, कह रहा है मेरी माताजी की उम्र भाई की उम्र से तीन गुना। माताजी की उम्र को किससे जोड़ा है? भाई से। फिर क्या बोला है? मैं भाई से एक बटा तीन गुना बड़ा। तो शुरुआत कहाँ से करें? भाई की वर्तमान उम्र, क्योंकि किससे जुड़ा है सबको? भाई से। तो भाई की प्रेजेंट एज क्या मान ली जाए, कितनी मान लें? एक्स वर्ष। तो माताजी की उम्र क्या हो जाएगी?
X plus three x
कितना? तीन गुना इंटू केवल, है ना, केवल मल्टीप्लाई, ये हो गया। अब एक और व्यक्ति है, ठीक है ना, क्या बोला है? मैं भाई से उम्र में वन थर्ड बड़ा हूँ, तो भाई से बड़ा कैसे आएगा? तो x प्लस x का कितना? वन थर्ड, यही करना है। ये ठीक था। अब इसको कैलकुलेट कर लें पहले, ये हो जाएगा x plus x upon three, x into one x, तीन से x तीन एक्स और प्लस x कितना हो जाएगा? फोर एक्स अपॉन थ्री, ये बन रही है इसकी उम्र। यहां तक ठीक था। अब क्या कह रहा है, चार वर्ष पहले मैं अपने भाई की वर्तमान उम्र के बराबर था। चार साल पहले मेरी जो उम्र थी वो भाई की आज की उम्र के बराबर थी। तो मेरी उम्र आज क्या है? फोर एक्स अपॉन थ्री। मेरी उम्र कब की? चार साल पुरानी। तो चार साल पहले उम्र क्या रही होगी? Four x upon three minus four, यही रही होगी। ये कब रही होगी? चार साल पहले। चार साल पहले मेरी जो उम्र है वो भाई की वर्तमान के बराबर, भाई की वर्तमान क्या है? इसके बराबर हो गया। क्या x की वैल्यू मिल सकती है? मिल जाएगी। क्या करें, x वाले नंबर एक तरफ, बिना x वाले एक तरफ, तो फोर एक्स अपॉन थ्री minus x upon one बराबर प्लस का फोर, ये हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये फोर एक्स ये थ्री एक्स, क्या बचेगा? एक्स अपॉन में कितना? थ्री बराबर फोर, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? बारह, यही आएगा। देखो क्या पूछा था हमसे, तो बताओ माताजी की वर्तमान उम्र, ये किसकी उम्र आई है? भाई की, भाई की आई, किसकी पूछी है? माताजी की। तो माताजी की वर्तमान उम्र क्या हो जाएगी? माताजी की वर्तमान उम्र कितनी? थ्री एक्स के बराबर, तो थ्री इंटू ट्वेल्व कितना बन जाएगा? थर्टी सिक्स, यही आएगा, थर्टी सिक्स आएगा। सिंपल है, बन पाएगा। यहां पर कोई पैटर्न फिक्स नहीं होता। फिक्स मतलब हमेशा ऐसा नहीं कि दो गुने से दस ज्यादा, तीन गुने से पांच कम, ऐसा ही बोलेगा। वो हर क्वेश्चन में नई नई कहानी कहेगा आपसे, और आपको उसके अकॉर्डिंग सेट करना पड़ेगा कि जैसे उसने बोला दो गुना है तो मल्टीप्लाई कर लो, आधा है तो भाग लगा दो, एक बटा तीन गुना तो वन थर्ड कर लो, एक बटा तीन गुना ज्यादा तो उसी का एक बटा तीन निकाल कर उसी में जोड़ दो, यही होगा। तो ये चीजें थोड़ी सी हमें सिस्टम में चलना पड़ेगा, मतलब बेसिक थोड़ा ध्यान से, वरना गड़बड़ हो जाएगी। चलो बढ़े आगे, यहां तक ठीक था। अभी तो reasoning की एंट्री नहीं हुई, ये तो मैथ चल रहा है। देखो इसको बनाओ, कह रहा है रोहित का विवाह आठ साल पहले हुआ था और इस समय जो उसकी उम्र है वो विवाह के समय की उम्र का नाइन बाय सेवन है, नौ बटा सात है, जबकि बेटी की उम्र जो है वो उसकी उम्र का वन बाय सिक्स है। तो तीन साल पहले बेटी कितने साल की थी? तीन वर्ष पहले की बेटी की उम्र बतानी है, क्या रही होगी। तो देखो सबसे पहले शुरुआत कहां से करें, हमें वो नाइन अपॉन सेवन मतलब नाइन रेशो सेवन दिया है। नाइन अपॉन सेवन का मतलब क्या हुआ? नाइन रेशो सेवन, ये रेशो है तो दो चीजों का रेशो होगा ही। किस किस का है पढ़ो। कह रहा है कि आ, इसकी शादी कब हुई थी? आठ साल पहले हुई थी। तो इस समय की उम्र और विवाह के समय की उम्र का रेशो नाइन रेशो सेवन है, ये दिया है। नाइन रेशो सेवन दो उम्र का रेशो है, कौन कौन सी? आज की और विवाह के समय की। दो उम्र दी है हमें, एक आज की उम्र दी है, एक दी है वर्तमान उम्र, और एक उम्र कब की दी है? विवाह के समय। यही कहा है। क्या रेशो दिया है देखो, नाइन रेशो सेवन, नाइन कहां लिखूं और सेवन कहां लिखूं? नाइन कहां पर, प्रेजेंट या विवाह के समय? क्यों? क्योंकि शादी पहले हुई थी तो कम वाला रेशो शादी के समय का, और आज ज्यादा आएगा। तो क्या लिख दूं मैं?
आज नाइन और विवाह के समय सेवन, ये ठीक है, यहाँ तक सब ठीक है। तो यहाँ से वर्तमान उम्र मान सकते हैं हम नाइन एक्स और विवाह के समय सेवन एक्स, और दोनों का डिफरेंस कितना दिया है? आठ साल दिया है। क्यों दिया है? क्योंकि शादी कब हुई थी? आठ साल पहले हुई थी। तो इन दोनों उम्र का अंतर कितना हो गया? आठ हो गया, क्योंकि शादी कब हुई? आठ साल पहले। तो दोनों का डिफरेंस क्या बन गया? एट। यहाँ से डिफरेंस बनाओ, कितना बनेगा? टू एक्स। टू एक्स की वैल्यू क्या बन गई? एट। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? फोर बन पाएगी। डायरेक्ट एक्स की वैल्यू मिल गई हमें। अब क्या पूछा है कि पुत्री की उम्र उसकी उम्र का वन बाय सिक्स, कह रहा है पुत्री की उम्र उसकी उम्र का वन बाय सिक्स, तो उसकी कब की उम्र? कुछ नहीं बोला तो कब की लेंगे? वर्तमान। तो पहले रोहित की वर्तमान उम्र निकालो, कौन सी वाली है? नाइन एक्स, यही था। तो रोहित की वर्तमान उम्र क्या बन जाएगी? तो रोहित की प्रेजेंट एज क्या बन रहा है? नाइन एक्स के बराबर। तो नाइन इंटू फोर कितना हो जाएगा? Thirty six. रोहित कितने साल का हो गया? थर्टी सिक्स का। हाँ, तीन साल की आ रही है बेटी। फिर क्या कह रहा है? अब बेटी की उम्र को कैसे रिलेट किया है उसने? कैसे रिलेट किया है कि पिताजी की उम्र का कितना है? वन बाय सिक्स। तो बेटी की वर्तमान उम्र, बेटी की प्रेजेंट एज क्या बन जाएगी? थर्टी सिक्स का वन बाय सिक्स कितना हो गया? क्या आ जाएगा? छह वर्ष आएगा। ये कब की उम्र है? आज की। ये नहीं पूछा हमसे, क्या पूछा है हमसे? तीन वर्ष पहले की बताओ। तो क्या करें बताओ? तीन माइनस कर दें। तीन वर्ष पहले, आज कोई छह साल का है तो तीन साल पहले कितने साल का था? तीन साल का था। यही बनेगा, थ्री इयर्स थी उसकी एज। बन पाएगा? देखो बहुत खतरनाक सा नहीं था, पढ़ने में लग रहा था बहुत खतरनाक कि शादी आठ साल पहले हुई, रेशो इतना इतना है, तो कुछ भी नहीं था, डायरेक्ट हम बना जाते। कैसे? यहाँ दिया था आपको नाइन रेशो सेवन और डिफरेंस कितना दिया है? आठ, आठ इंटू नौ क्या कर दिया, आठ इंटू नौ कितना हो जाएगा? क्या हो रहा है ये देखो, डिफरेंस कितना दिया है आपको? आठ का, और यहाँ डिफरेंस कितना दिया है? दो का, ठीक था। तो दो रेशो बराबर कितना? आठ, तो एक रेशो की वैल्यू चार, चार इंटू नौ छत्तीस, चार इंटू सात अट्ठाईस, ये उम्र बन गई।
अट्ठाईस कब की शादी के समय की और छत्तीस कब की आज की। अब बेटी की उम्र क्या है? आज का वन बाय सिक्स, तो छत्तीस का वन बाय सिक्स क्या बन जाता? छह। तीन साल पहले की पूछी है, क्या आ जाती? तीन। इतना इजी था, ये तो लिखना पड़ता है हमें समझने के लिए, वरना इतना थोड़ी लिखेंगे हम। वो कैलकुलेशन बनाई वहीं खत्म हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है ना। चलो बढ़े आगे, किया यही है वहां भी मैंने, लेकिन इतना लिखा नहीं है बस, ठीक है ना। देखा जाए नेक्स्ट, देखो सेम है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन, बस ध्यान से बनाना। देखो बन पाएगा, बन पाएगा? आया कितना? आंसर पहले ले आओ, लिख बाद में लेंगे। कैसे? शादी कब हुई?
छः बार फोर
छह वर्ष पूर्व, तो ये छह हमें डिफरेंस मिल गया। रेशो कितना? एक का अंतर आ रहा है रेशो में, एक का आ रहा है, तो एक रेशो की वैल्यू कितनी बन रही है? छह। छह इंटू पांच तीस और छह इंटू चार चौबीस, ये ठीक था। आप क्या कह रहा है? पुत्र की उम्र विवाह के समय की उम्र का वन बाय टेन, इसकी विवाह के समय उम्र क्या थी? ये तो आज है तीस, चौबीस थी, चौबीस का वन बाय टेन कितना बन जाएगा?
चौबीस चौबीस।
टू पॉइंट फोर बनेगा। तो पांच वर्ष बाद पुत्र कितने साल का, कितना हो जाएगा?
सात पॉइंट
बन जाएगा। आसान है, चलो लिख लें थोड़ा सा इसको सिस्टम में। देखो क्या किया जाए बताओ, पहले रेशो लिख लें, ठीक है ना। कब कब का, एक विवाह के समय की उम्र दी है और एक कब की दी है, आज की। तो बताओ कहां क्या लिख दूं? हाँ फाइव कहां, फोर कहां?
फाइव विभाग
विवाह के समय फोर और आज कितनी? फाइव, क्योंकि विवाह पहले हुआ था, हो चुका है ना। अब दोनों में डिफरेंस कितना? वन रेशो। अब एक्स वैक्स नहीं लिख रहे हैं, वन रेशो कितने साल पहले? छह साल पहले। तो एक रेशो की वैल्यू क्या बन गई? छह। क्या बोला है अब कि पुत्र की उम्र विवाह के समय की उम्र का कितना? वन बाय टेन। तो इसकी विवाह के समय उम्र क्या थी? विवाह के समय उम्र थी फोर, फोर रेशो के बराबर, तो फोर इंटू सिक्स कितना आया? Twenty four. पुत्र की उम्र कितनी है? विवाह के समय की उम्र का कितना? वन बाय टेन, तो कितना आ जाएगा? Two point four. ये नहीं पूछा कब का पूछा है, पांच साल बाद। तो पांच साल बाद क्या बन जाएगी? पांच साल बाद क्या उम्र बन जाएगी? Two point four plus five कितना हो जाएगा? Seven point four. एक चीज बहुत ध्यान रखना, कान खोलकर सुन लो, सेवन पॉइंट फोर का मतलब सात साल चार महीने नहीं होता।
क्या हुआ? सात साल चार महीने नहीं होता। ऐसा मत सोचना ये सात साल चार महीने लिखा है है ना? दिमाग जाता है तुरंत अच्छा सात साल चार महीने, नहीं। यदि ये चार महीने होते ना तो पॉइंट के बाद कहाँ तक आती है वैल्यू? दस तक, तो दस महीने का साल बन जाएगा। कुछ समझ में आ रही कहानी? यदि पॉइंट के बाद ये चार का मतलब चार महीने होता तो पॉइंट के बाद मैक्सिमम क्या आता है? दस। दस तक ही जाते हैं, पॉइंट के बाद दस तक जाते हैं। तो भाई जो पॉइंट है वो दस तक डिवाइड हो सकता है, और महीने कितने होते हैं? बारह। तो फिर ये चार का मतलब चार महीने कैसे हुआ? नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। फिर महीने निकलेंगे कैसे? यदि हम निकालना चाहें तो कैसे आएगा? तो देखो कैसे आएगा, वो भी आ सकता है, बहुत टफ नहीं होता। तो सात तो हो गए वर्ष, ये इतना खतरनाक नहीं पूछेगा, लेकिन हमें पता होना चाहिए। सात वर्ष, चार का पॉइंट हटाएँगे तो चार बटा दस लिख सकते हैं, पॉइंट हटा दिया हमने, ठीक है। ये क्या लिखा है? वर्ष, इसको महीने में कन्वर्ट करना है, हो जाएगा बारह का मल्टीप्लाई, क्यों? एक साल में बारह महीने, दो से काटा पाँच बार और दो से छह बार, कितना हुआ? चौबीस, चौबीस बटा पांच, फिर पांच से कट जाएगा क्या? पांच से कितना? चार बार बीस, और कितना बचा? चार बटा पांच। ये ठीक था, ये क्या आ गया? माह, अभी भी अच्छा नहीं लग रहा। अब ये बन चुका है सात तो साल, सात वर्ष और फिर चार महीने, और ये चार बटा पांच महीने अच्छे नहीं लग रहे, तो इसको क्या कर दें? चार बटा पांच और एक महीने में तीस दिन, ठीक है ना। तो पांच से छह बार, छह इंटू चार चौबीस दिन, ये लिखा था ये। आप कुछ ठीक है, ये लिखा था सात वर्ष चार महीने और चौबीस दिन, ठीक है ना। वो चार महीने नहीं था, उसको गलती से चार महीने मत लिख देना, गलत हो जाएगा, ज्यादा है वो चार महीने से, ये लिखा है वो पूरा, लेकिन इतना डीप में नहीं देता ऑप्शन, टेंशन मत लेना, लेकिन पता तो होना चाहिए हमें। 7.4 का मतलब सात साल चार महीने नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि पॉइंट दस से डिवाइड होता है और महीने बारह होते हैं, ठीक है ना। चलो बढ़ जाएं आगे, सब ठीक है, कुछ गड़बड़ तो नहीं? ध्यान रखना हमेशा समय जो है वो ईयर का हो या आपके ओवर का हो, पॉइंट फोर का मतलब दोनों में ही सेम नहीं होता। यदि 7.4 लिखा है तो ये सात वर्ष चार महीने नहीं होगा, और 7.4 ओवर लिखा होता तो वो सात घंटे चालीस मिनट नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि मिनट साठ होते हैं, ठीक है ना, वो साठ से डिवाइड होता है, पॉइंट दस से डिवाइड होता है, ठीक है ना। चलो बढ़ जाए आगे, इसको बनाओ। अच्छा ये रिपीट हो गया, नहीं अलग है,
नाम वही है।
हाँ नाम बस सेम है, नाम मैच हो गया। कह रहा है रोहित का विवाह कब हुआ, इसको डायरेक्ट ही लिख लेते हैं हम, छह वर्ष पहले हुआ, ठीक है ना। विवाह के समय की उम्र का, आज उसकी उम्र विवाह के समय की उम्र का सेवन और फोर डायरेक्ट बना रहे हैं, देखो सेवन रेशो फोर, दोनों में डिफरेंस कितना, तीन का, तो तीन रेशो की वैल्यू कितनी हो गई छह, तो एक रेशो की वैल्यू कितनी हो गई दो। यहाँ तक सब ठीक है। अब क्या किया जाए, कह रहा है उसके पुत्र की जो वर्तमान उम्र है, सॉरी पुत्र की जो उम्र है वो वर्तमान का वन बाई टेन, तो इसमें दोनों में से वर्तमान कौन सा, ये या ये, ये थी वर्तमान, ये वर्तमान थी, और ये कब की थी, विवाह के समय की, ठीक है ना। तो पुत्र की जो उम्र है वो वर्तमान का वन बाई टेन, तो वर्तमान उम्र बना लो, वर्तमान उम्र कितनी बन गई सेवन रेशो, तो सेवन इंटू टू कितना हो जाएगा फोर्टीन, इसका कितना वन बाई टेन, तो फोर्टीन का वन बाई टेन कितना हो जाएगा वन पॉइंट फोर। ये नहीं पूछा, क्या पूछा है अगले वर्ष बताओ, तो वन पॉइंट फोर प्लस वन कितना हो जाएगा टू पॉइंट फोर, टू पॉइंट फोर का मतलब दो साल चार महीने नहीं होता, ठीक है ना। चलो बढ़े आगे, ठीक है। हाँ एक चीज और ध्यान रखना, जब भी ये क्वेश्चन आप लगा रहे हो एज वाले, तो इसमें साइंस मत लगाना। कैसे साइंस मत लगाने लगना कि पिताजी तो चौदह ही साल के हैं, है ना। तो यहाँ पर समय कई बार उल्टा सीधा आना शुरू हो जाता है, और जब आप टाइम एंड वर्क पढ़ोगे तो वहाँ व्यक्तियों की संख्या और दिनों की संख्या आएगी, तो व्यक्तियों की संख्या पॉइंट में आ गई तो गड़बड़ हो जाएगा। हाँ तो थोड़ा सा ये मैथ्स है, इसको प्रैक्टिकल से नहीं जोड़ना है ना, कई बार कैलकुलेशन आ जाती है, उल्टा सीधा दे देता है क्वेश्चन। देखो इसको बनाए, अब देखो पूरा पूरा reasoning का टेक्निक यूज किया है इसने। कह रहा है एक पिता ने अपने पुत्र से कहा तुम्हारे जन्म के समय की मेरी उम्र, पिताजी पुत्र से कह रहे हैं कि तुम्हारे जन्म के समय जो है मेरी उम्र तुम्हारी आज की उम्र से पाँच वर्ष ज्यादा थी। मतलब क्या है पिताजी का कहने का मतलब कि तुम्हारी आज जो उम्र है इसमें पाँच जोड़ दें तो मैं उतने ही साल का था जब तुम्हारे जन्म हुआ था। बेटे के जन्म के समय पिताजी की उम्र क्या थी, बेटे की आज की उम्र से पाँच ज्यादा। जैसे मान लो आज बेटा बीस साल का है, तो जब बेटा कितने का हो जाएगा पाँच साल बाद पच्चीस का, तो पिताजी की उम्र पच्चीस हुआ करती थी कब, जब बेटे का जन्म हुआ था। ये कहा है, ठीक है ना। आगे बोल रहा है अब पिताजी थर्टी नाइन के हैं तो पुत्र पाँच वर्ष पहले कितने साल का था, तो बताओ कुछ कर सकते हैं क्या, क्या किया जा सकता है? हाँ, जैसे एक चीज बताओ, बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। जैसे मान लो आज आपकी उम्र 20 वर्ष है, आज आपकी उम्र जो है वो 20 ईयर से 20 साल है, और पिताजी की उम्र जो है वो हमने लिख लिया 45, ठीक है, पिताजी की उम्र 45 है। तो ये बताओ जब आपका जन्म हुआ था तब पिताजी कितने साल के थे? 25 साल के। पता कैसे चला?
माइनस कर दिया।
यदि हम माता पिता की उम्र से उनके बच्चे की उम्र को माइनस कर लें तो माता पिता की वो उम्र पता चल जाएगी जब इस बच्चे का जन्म हुआ था, मिल जाएगी। यदि दोबारा, यदि माता पिता की वर्तमान उम्र से, माता पिता की जो प्रेजेंट एज है उससे हम उनके बच्चे की, बेटे की या बेटी की वर्तमान उम्र को माइनस कर दें, बेटे बेटे की प्रेजेंट एज को ही माइनस कर दें, तो माता पिता की उस समय की उम्र मिल जाएगी जब इस बच्चे का जन्म हुआ था, मिल जाएगी। तो क्या करें हम, बेटे की आज की उम्र मान लें, पुत्र की वर्तमान उम्र क्या मान लें, एक्स वर्ष। पुत्र की वर्तमान उम्र मान ली हमने एक्स वर्ष। अब ये बताओ क्या हमें पिताजी की वो उम्र मिल सकती है जब बेटे का जन्म हुआ था? पिता की उम्र कब? बेटे के जन्म के समय मिल जाएगी। कैसे? आज पिताजी कितने साल के हैं? 39 के, 39 के हैं, और बेटा आज कितने साल का? एक्स। तो बेटे के जन्म के सम-, समय पिताजी की उम्र 39 माइनस एक्स, बेटे की आज की उम्र घटा दो, मिल गई। पिताजी की हमें वो उम्र मिल गई जब बेटे का जन्म हुआ था। आप क्या कह रहे हैं? पिताजी कह रहे हैं एक बेटे से कि, अ, तुम्हारे जन्म के समय मेरी उम्र ये रही, ठीक है ना, तुम्हारे जन्म के समय मेरी उम्र, तुम्हारी आज की उम्र ये रही। ये पिताजी की उम्र हो गई कब की? बेटे के जन्म के समय की, और ये हो गई बेटे की उम्र, ठीक था। कह रहा है कि तुम्हारे जन्म के समय मेरी उम्र, ये पिताजी की उम्र, तुम्हारी आज की उम्र वो रही, उससे पांच ज्यादा, ये पांच ज्यादा है, तो बताओ पांच कहाँ जोड़े? उधर जुड़ेगा तब तो बैलेंस होगा। बराबर कैसे करोगे? बराबर लगाना है बीच में, कैसे लगेगा बराबर? उधर जुड़ेगा पांच, बराबर करना है तो पांच कहाँ जोड़ना पड़ेगा? यहां। अब दोनों बराबर हो गए, एक्स की वैल्यू आ सकती है। कैसे? एक्स को उधर भेज दो, फाइव यहां ले आओ, तो थर्टी नाइन माइनस फाइव बराबर एक्स वहां जाएगा, क्या बनाएगा? टू एक्स हो जाएगा। ये कितना? टू एक्स बराबर थर्टी फोर, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? सत्रह। एक्स कौन था? बेटा। बेटे की आज की उम्र आ गई कितनी? सत्रह। ये नहीं पूछा हमसे, पूछा है पुत्र पांच वर्ष पहले कितने वर्ष का था।
पाँच वर्ष पहले बेटा, पाँच वर्ष पहले पुत्र, क्या उम्र रही होगी? आज कितने साल का है? सत्रह। तो पाँच साल पहले क्या उम्र रही होगी? बारह वर्ष का रहा होगा। यही था, पाँच वर्ष पहले कितने साल का? बारह साल का रहा होगा। चले बढ़े आगे, बन पाएगा कुछ? देखो जरा इसको ध्यान से, बहुत आराम से पढ़ना तो ही समझ में आएगा कि लिखा क्या है, क्योंकि लिखा तो उसने अच्छा है, खतरनाक। बन पा रहा है? कल हमने डिस्कस किया था ऐसा क्वेश्चन। चलो करें शुरू। देखो क्या कह रहा है, एक व्यक्ति से उसकी उम्र बताने को कहा गया, उसने कहा, क्या कहा? तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए और जो गुणनफल आएगा उसमें तीन वर्ष पहले के तीन गुने को घटा लीजिए तो मेरी उम्र का पता चल जाएगा। ठीक है ना? तो देखें क्या करना है। तो पहले वर्तमान एज मान लें, है ना, व्यक्ति की प्रेजेंट एज क्या मान ली जाए? एक्स। व्यक्ति की प्रेजेंट एज हमने मान ली एक्स। क्या कहा है? तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र, तीन वर्ष बाद क्या हो जाएगी? तीन वर्ष बाद क्या उम्र बन जाएगी? एक्स प्लस थ्री। तीन गुना नहीं, तीन साल बाद, है ना। तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए, कर दो, यही लिख दूँ, क्या बन जाएगा? थ्री एक्स प्लस नाइन बनेगा। तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए, गुणनफल में तीन वर्ष पहले के तीन गुने को, तो पहले तीन वर्ष पहले की उम्र निकाल लें। तीन वर्ष पहले क्या उम्र बनेगी? आज कितने साल का? एक्स, तो तीन वर्ष पहले एक्स माइनस थ्री, तीन वर्ष पहले का तीन गुना, इसका भी तीन गुना करो, ठीक है ना, कितना हो जाएगा? Three x plus sorry minus nine, minus है ना, थ्री एक्स माइनस नाइन, ये ठीक है। आप फिर से पढ़ते हैं, तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए, कर लिया। तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए, गुणनफल, यही तो गुणनफल है, कर तो लिया गुणा। तीन वर्ष पहले का तीन गुना ये रहा, को घटाइए, इससे उसको घटाइए, थ्री एक्स प्लस नाइन से माइनस करना है किसको? थ्री एक्स माइनस नाइन को, तो क्या मिल जाएगा आपको? मेरी उम्र, मतलब क्या, एक्स मिल जाएगा, ऐसा कहा है उसने। देखो कुछ कैलकुलेट हो पाएगा, Three x plus nine minus three x plus nine, minus और माइनस और माइनस क्या हो जाएगा? प्लस बराबर एक्स। कुछ कैंसिल हो रहा है क्या? क्या कट रहा है? थ्री एक्स खत्म, नौ और नौ, <coughs> एक्स की वैल्यू क्या आ गई? अठारह। कितने साल का है आज? अठारह साल का है। कुछ ठीक था? क्वेश्चन को डायरेक्ट हम पढ़ते तो देखो पढ़ने के बाद तो ऐसा लगता है कुछ पहेली टाइप का क्वेश्चन है। ऐसे ही कह रहा है कि एक व्यक्ति से उम्र पूछी गई तो उसने क्या कह दिया, तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए और गुणनफल में तीन वर्ष पहले के तीन गुने को घटाइए तो मेरी उम्र मिल जाएगी। तो हम ये तो हमने पूरा सिस्टमेटिक लिख लिया, लेकिन हम यदि डायरेक्ट लिखना चाहते तो हम इसको डायरेक्ट भी लिख सकते थे। कैसे, वो देखते हैं। देखो क्या कर सकते थे हम, बहुत ध्यान से। कह रहा है कि तीन वर्ष पहले की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए, तो पहले तो आज की उम्र मान ली हमने x, तो तीन वर्ष पहले कितना हो गया x माइनस थ्री। तीन वर्ष पहले की मेरी उम्र को क्या बोला है, अच्छा पहले तीन वर्ष बाद लो x प्लस थ्री। तीन वर्ष बाद की मेरी उम्र को तीन से गुणा कीजिए, कर दिया। गुणनफल, यही गुणनफल है। गुणनफल में तीन वर्ष पहले के, तीन वर्ष पहले मतलब x माइनस थ्री, तीन वर्ष पहले के तीन गुने को घटा दीजिए तो क्या मिल जाएगा, मेरी उम्र मिल जाएगी। ये हमने डायरेक्ट लिख दिया। ये कितना हो जाएगा, three x plus nine minus three x और प्लस नाइन बराबर कितना, एक्स। ये ठीक था। अब देखो यहाँ डायरेक्ट कट जाएगा ये, थ्री एक्स से थ्री एक्स खत्म, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, अठारह। ये आपका दो लाइन में आंसर आ जाएगा, आएगा। लेकिन उसको लिखते समय थोड़ा सा प्रॉपर, मतलब ऐसा ना हो कि उसने बोला है तीन वर्ष बाद का तीन गुना, तो हम डायरेक्ट तीन का गुना कर जाएं। पहले तीन वर्ष बाद भी तो जाना पड़ेगा, तो तीन वर्ष बाद तो प्लस थ्री और तीन वर्ष पहले तो माइनस थ्री, और उसने बोला ऐसा करोगे तो मेरी उम्र मिलेगी, ऐसा किया तो बराबर में क्या आ गया, एक्स, उसकी उम्र बराबर एक्स ना लिखते तो भी आंसर नहीं आता। एटीन तो आता, क्या है एटीन, फिर ये कैसे पता चलता एटीन किसकी वैल्यू, तो वहां भी दिक्कत थी, ठीक है ना। बढ़े आगे, देखो ये क्या कह रहा है, ये कंसेप्ट लिखा है, देखो क्या कहा है, ए और बी की वर्तमान उम्र का योग 22, आपको दिया है सम कब का, प्रेजेंट का। ए और बी की प्रेजेंट एज को यदि हम जोड़ दें तो कितना मिलता है, 22 मिलता है, 22 मिलता है। फिर बोल रहा है ए बी से चार वर्ष बड़ा है, मैंने आपको बताया था ये शब्द आ जाए, ये क्या दिखाता है, डिफरेंस, डिफरेंस दिखाता है ए बड़ा है बी बड़ा है, ए बड़ा है, मतलब ए और बी की उम्र का अंतर दिया है कितना? चार वर्ष। यही चल रहा है। देखो क्या ये दोनों इक्वेशन सॉल्व हो सकती हैं, जोड़ दें तो क्या होगा, प्लस बी माइनस बी खत्म, ए और ए कितना हो जाएगा टू ए बराबर ये कितना ट्वेंटी सिक्स, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी थर्टीन। अब बी कैसे मिलेगा, आंसर तो आ गया, ए ही पूछा था, ए की वैल्यू पुट कर दो कहां पर, किसी भी इक्वेशन में, तो क्या थी equation, A plus B equals to twenty two, यही थी, ए की वैल्यू रख दो thirteen plus B equals to twenty two, तो बी कितना हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा उस तरफ जाकर, माइनस करो कितना बचेगा, हाँ क्या बच रहा है नौ, यही आएगा क्या नौ, तो ये दोनों की उम्र आ गई। लेकिन ऐसे नहीं बनाना इसको, बनाना कैसे वो सुनो। जब कभी पूरी मैथ्स में आपको दो संख्याओं का टोटल दिया जाए और उन्हीं दोनों संख्याओं का डिफरेंस दिया जाए, आपसे क्या कहा, पूरी मैथ्स में कहीं भी दो संख्याओं का टोटल हो और उन्हीं दोनों संख्याओं का डिफरेंस हो, तो क्या करना है आपको, आप टोटल को आधा आधा बांट दो, कितना कितना आएगा ग्यारह ग्यारह, ठीक है, और डिफरेंस को भी आधा आधा बांट दो, डिफरेंस कितना चार का, इसको भी आधा आधा बांट दो, कितना आएगा दो दो आएगा। एक बार प्लस कर दो, एक बार माइनस कर दो, ये कितना हो गया तेरह और ये कितना हो गया नौ, ये दोनों की उम्र आ गई। अब पता कैसे चलेगा किसकी उम्र कौन सी, तो बताया था ए बड़ा है, ए बड़ा है ना, तो ए कौन हुआ, ये ए हो गया और ये बी हो गया, ठीक था, पता चल जाएगा क्या हुआ, टोटल को आधा आधा, डिफरेंस को आधा आधा, लेकिन करना कब है, जब दोनों का टोटल पता हो और दोनों का ही डिफरेंस पता हो। देखो इसको सेम है, इसको बना पाएंगे, बिल्कुल सेम लिखा है, केवल डेटा बदला है। दो लोग हैं, प्रेजेंट एज का सम कितना है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट को आधा आधा कर लो, आधा आधा बांट दें, चौदह चौदह आएगा। फिर डिफरेंस कितना, छह, छह को भी आधा आधा बांट दो, कितना कितना आएगा तीन तीन आएगा। एक बार प्लस कर दो, एक बार माइनस कर दो, ये कितना सत्रह और ये कितना हो जाएगा ग्यारह। अब पता कैसे चलेगा रमेश कौन और दिनेश कौन, तो देखो क्या बोला है, दिनेश जो है वो रमेश से छोटा है, तो बड़ा कौन है रमेश, ये रमेश हो गया और ये दिनेश हो गया।
ठीक था, पता चल सकता है, बहुत खतरनाक नहीं है। क्या करना है लेकिन आपको टोटल को भी आधा आधा और डिफरेंस को भी आधा आधा बांटना है, बन जाएगा। ये एज अ कंसेप्ट ही हमने इसको यूज किया है। यहां क्या कहा है, देखो कह रहा है कि पिता और पुत्र की वर्तमान उम्र का योग 46 है। फिर बोल रहा है कि पांच वर्ष पहले पिताजी की उम्र 11 गुना थी, तो रेशो दिया है 11 टाइम्स, मतलब रेशो है, कब का रेशो है, पांच साल पहले का। पांच साल पहले आपको रेशो दिया है, किस किस का, पिताजी और पुत्र। कितना रेशो है बताओ,
Eleven by
वन पुत्र की उम्र तो पिताजी की उम्र इलेवन, यही कहा है ग्यारह गुना। हमने ये पढ़ा था कि रेशो को हम शिफ्ट नहीं कर सकते, उम्र को शिफ्ट कर सकते हैं। ये रेशो कब का है, पांच साल पहले का, और हमें टोटल उम्र कब की दी है, आज की, आज की दी है।
वर्तमान।
आज दो लोगों की टोटल एज 46 है, तो क्या हम ये पता कर सकते हैं पांच साल पहले टोटल क्या रहा होगा? कैसे, माइनस कर ले, कितना, दस। दस क्यों, दोनों की उम्र पांच पांच माइनस होगी तो टोटल में कितना कम होगा, दस होगा। तो पांच साल पहले टोटल एज क्या हो जाएगा, 46 में माइनस होगा 10। माइनस टेन क्यों हो रहा है, क्योंकि पांच पांच साल दोनों की उम्र पीछे जाएगी, तो कितना आएगा टोटल, 36, यही आएगा। अब हमें पता चल गया कि आज जो है दोनों की उम्र का रेशो कितना है, इलेवन और वन, और टोटल कितना है, 36। तो क्या करें, रेशो दिया है और टोटल दिया है, तो रेशो का भी टोटल कर ले। ग्यारह रेशो ये, एक रेशो ये, कितना हो गया, तो वैल्यू कितनी दी है, छत्तीस, तो एक रेशो की वैल्यू क्या आ जाएगी, तीन बन जाएगी। क्या पूछा है इसने, पिता और पुत्र की वर्तमान उम्र बता दो, तो ये रेशो कब का है, पांच साल पुराना, तो उम्र भी कब की आएगी, पांच साल पुरानी आएगी, पांच साल पहले की आएगी। तो पांच साल पहले पुत्र कितने साल का, एक्स थी पुत्र की वैल्यू, कितना आया, तीन, और पिता कितने साल के हो जाएंगे, पिता हो जाएंगे इलेवन रेशो, एक रेशो की वैल्यू तीन, तो कितने के, तैंतीस के। ये नहीं पूछा हमसे, क्या पूछा है हमसे, वर्तमान। वर्तमान मतलब इन दोनों में कितना कितना जोड़ दें, पांच पांच, तो इसमें होगा प्लस फाइव, कहां पहुंच जाएगा ये, एट पर, और इसमें होगा प्लस फाइव, तो ये कहां पहुंच जाएगा, थर्टी एट, ये थर्टी एट और ये एट, ठीक था। क्यों, क्योंकि रेशो जब का होता है तभी का डेटा आता है, ठीक है ना। चलिए आज के लिए इतना ही सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।